Hello friends, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं CGPSC mains answer writing guidance programme के तहत CGPSC के 7 पेपर में से पेपर नंबर 4 को, और पेपर नंबर 4 में आज हम डिस्कस करने वाले हैं इसके पार्ट 3 को। पार्ट 3 के अंतर्गत आता है Applied and Behavioral Science, और ये अप्लाइड एवं व्यवहारिक विज्ञान के अंतर्गत फर्दर दो महत्वपूर्ण सब्जेक्ट आते हैं, that is science and technology, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, और दूसरा है एनवायरमेंट साइंस या पर्यावरण विज्ञान। यदि इन दोनों सब्जेक्ट को आप गौर से देखें तो एक बात हमको समझ में आती है कि अल्टीमेटली ये दोनों साइंस के ही सब्जेक्ट हैं, और साइंस के बारे में हमको एक बात ये मालूम है कि इसमें मार्क्स नहीं कटते। यदि हम इसमें सही इनपुट देते हैं उसका मैक्सिमम आउटपुट हमको प्राप्त होता है। तो इस Applied and Behavioral Science में हम सर्वाधिक अंक कैसे प्राप्त करें, किन बातों को हमको ध्यान रखना पड़ेगा ताकि इसमें आपके मार्क्स न्यूनतम कटें और आपको मैक्सिमम इसके मार्क्स मिल सकें, इस लक्ष्य पर आधारित आज का हमारा सेशन होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो सबसे पहले यदि हम पेपर 4 की बात करते हैं तो पेपर 4 की जैसे ही हम बात करते हैं आपके दिमाग में एक लक्ष्य तुरंत निर्धारित हो जाना चाहिए यदि आप अपने सिलेक्शन के प्रति बहुत ज़्यादा सीरियस हैं तब। वो लक्ष्य क्या होना चाहिए कि this is the only paper out of 7, 7 paper में से एकमात्र ऐसा पेपर है जहां पे आप 80 से 90% स्कोर कर सकते हैं। यहां पे देख रहे हैं कि 80 से 90% स्कोर आप हासिल कर सकते हैं जो अभी नए सिलेबस के हिसाब से किसी ने हासिल नहीं किया है। तो अगर यहां पे ये 80 से 90% स्कोर का आपने ड्रीम देखा तो ये जो ड्रीम है, ये जो लक्ष्य है, इसे कैसे हम प्राप्त करें? तो इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आपको 4 बातों की जरूरत पड़ेगी। सबसे पहली बात है कि इसका सिलेबस और टाइप ऑफ क्वेश्चन। ये 4 महत्वपूर्ण सेगमेंट में हम ये समझने का प्रयास करेंगे कि इस पेपर में 80 से 90% या फिर मैक्सिमम टू मैक्सिमम मार्क्स कैसे हासिल होगा। तो यदि हम इसके सिलेबस को समझ जाएं और ये देख के हमको समझ में आ जाए कोई टॉपिक कि इस टॉपिक में आपके बड़े क्वेश्चंस बनते हैं और कुछ ऐसे टॉपिक हैं जहां से छोटे क्वेश्चंस बनते हैं, तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो जाता है। पॉइंट नंबर 2, जिसमें जो हमारा लक्ष्य है कि क्या 200 में 160 टू 180 मार्क्स पॉसिबल है? यस, इट इज पॉसिबल। ऐसा बिल्कुल संभव है। कुछ महत्वपूर्ण तर्क दिए जाएंगे, जैसे कि हमने पेपर 4 के पार्ट 1 यानी जनरल साइंस के सेशन में भी देखा था कि पार्ट वन में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी आते हैं। तो जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के कुछ महत्वपूर्ण एरियाज होते हैं, उनकी कुछ टेक्निकल बातें होती हैं, उनको हमने समझा था और उस पेपर में हम ज़्यादा अंक प्राप्त करने की बातों को भी गहराई से समझा था। सिमिलरली यहाँ पे भी क्या देखते हैं कि इस 200 में 160 टू 180 के लक्ष्य को पाने के लिए भाग वन में जैसे हमने स्ट्रैटेजी बनाया था वैसे ही भाग तीन यानी पार्ट थ्री में भी सेम स्ट्रैटेजी बनाना पड़ेगा ताकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आपको मिल सके। और पार्ट वन और पार्ट थ्री दोनों मिलके आपको याद होगा कि ये डेढ़ सौ मार्क्स का पेपर बनाते हैं आउट ऑफ 200 और रेस्ट 50 नंबर के जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपके मैथ्स रीजनिंग से आते हैं। तो आइए इन बातों को हम समझेंगे। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि syllabus and the type of question. Syllabus देख के आपको समझ आ जाएगा कि कहां से बड़े क्वेश्चन बन रहे हैं, कहां छोटे। दूसरा हम समझेंगे कि 160 टू 180 मार्क्स हम टारगेट तो रख लिए, लेकिन उसको पाने के लिए हम करें क्या, किन बातों को ध्यान रखें, उन बातों को हम यहाँ पे समझेंगे और उसको फिर अप्लाई करेंगे कहाँ पे कि रिलेटेड अंक, छोटे प्रश्न और बड़े प्रश्न के हिसाब से उसको आंसर राइटिंग में हम अप्लाई करेंगे। और चौथी बात, that is most most important, that is the previous year analysis. विगत वर्षों के विश्लेषण को देखेंगे कि एग्जाम में क्वेश्चन के ट्रेंड क्या हैं, किस टाइप के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इन प्रश्नों का बेसिकली, अ, कहा जाए इनका आधार क्या है और हम यहाँ पे इससे बेस्ड क्या रणनीति हम बनाएं ताकि आपको एक भी क्वेश्चन आपसे ना छूटे और लिखें आंसर ऐसा कि पूरे के पूरे अंक प्राप्त कर सकें आप। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखना होगा। आपको पेपर फोर में 80 से 90% स्कोर करना है तो उसके लिए आपको कुछ स्ट्रैटेजी वीडियो को फॉलो करना ही पड़ेगा, अदरवाइज ये पॉसिबल नहीं है। और यदि आपने स्ट्रैटेजी वीडियो को फॉलो किया तो definitely I guarantee to all of you कि आप इसमें मैक्सिमम अंक प्राप्त करेंगे और ये आपको न केवल सिलेक्शन दिलाएगा बल्कि आप मेरिट लिस्ट में आएंगे। ठीक है, तो आइए देखते हैं आज के सेशन को। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए आज के सेशन में, आज के सेशन में एक बात से हम स्टार्ट करते हैं, that is about कि यदि हम इस पेपर फोर को देखते हैं तो पेपर फोर को देखने पर हमको एक बात ये समझ में आती है, जैसे कि हमको पता है पहले इसके पार्ट वन में, पार्ट वन में और part two then the part three, इन तीनों पार्ट में हमको वो जो मार्किंग सिस्टम है थोड़ा सा इसमें हम इसको ओवरव्यू कर लेते हैं। जैसे पार्ट वन में हमने क्या देखा था, केमिस्ट्री, फिर उसके बाद फिजिक्स, उसके बाद बायोलॉजी।
इसके बाद पार्ट टू में आता है आपकी क्या है, मैथ्स प्लस रीजनिंग। तो ये मेरे सब्जेक्ट से रिलेटेड नहीं है, इसके आप सेपरेट स्ट्रेटजी वीडियो ऑलरेडी आप यूट्यूब में देख रहे हैं, ठीक। अब बात आती है कौन सा, आती है बात पार्ट थ्री की, जिसमें हमारे पास है टेक्नोलॉजी प्लस हमारे पास है एनवायरमेंट। तो ये जो एनवायरमेंट साइंस है और टेक्नोलॉजी है, आप क्या देखते हैं कि पार्ट वन में कितने नंबर के प्रश्न आएंगे? पार्ट वन में 75 मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। पार्ट थ्री में कितने नंबर के क्वेश्चंस आएंगे? पार्ट थ्री में आएंगे 75 मार्क्स के क्वेश्चंस। तो ये दोनों मिलके कितने हो गए? 150 हो गए, 150 हो गए, और बचे हुए ये 50 किस में आएंगे? यहां से पार्ट टू से आएंगे। तो अगर आप पार्ट वन के वीडियो को अच्छे से समझे हैं तो पार्ट थ्री के वीडियो को भी अच्छे से समझ जाइए, ताकि 150 स्कोर कर लें। और आपको ये बात जान के हैरानी होगी कि 150 स्कोर भी नहीं किए हैं स्टूडेंट्स, कोई किए होंगे ओवरऑल ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन ओवरऑल अगर इसके एवरेज मार्क्स की बात करें तो 150 स्कोर बहुत बड़ा स्कोर है। यहां पे 110, 115, 120 से नीचे एवरेज स्कोर है इस पेपर फोर में। तो अगर आपको पेपर फोर की बात कर रहे हैं जिसमें कि 120 स्कोर भी से भी नीचे स्कोर है इसका एवरेज या औसत मार्क, तो औसत अंक इतना नीचे क्यों है? क्योंकि उसमें कुछ बातों को ध्यान नहीं रखा गया होगा। क्योंकि ये मेरे एक्सपीरियंस के बेस पे कह सकता हूं कि साइंस में तो मार्क्स नहीं करते अगर आपने लिखा है तो, और आपको इसमें उन, अ, कुछ ज़्यादा इसमें फेकोलॉजी टाइप के कुछ चीज़ें भी लिखनी नहीं पड़ती, टेक्निकल बातें हैं, डेफिनेशन है, एग्जाम्पल है, आरेख है, ये सब चीज़ों बातों को ध्यान रखना पड़ता है और सही तरीके से लिख दिए मतलब आपका काम हो जाएगा और आपको मार्क्स भी वैसे मिलेंगे। I guarantee to all of you. ठीक है, तो आइए समझते हैं कि इस 75 प्लस 75 मतलब 150 मार्क्स तो यही मिल गया, तो कितने परसेंट हो गए? देखो 200 में आपको 160 मतलब ये 80% होता है और 150 पार्ट वन और पार्ट थ्री से आ जा रहा है। तो ये बात आपको ध्यान रखना होगा। और आप पार्ट टू में भी ऑब्वियसली परफॉर्म तो करेंगे ही, क्योंकि वहां पे आप मेंस लिखने की खाना पूर्ति तो करने जा नहीं रहे, आप सिलेक्शन के लिए सीरियस हैं, तो पार्ट टू का भी आपने प्रिपरेशन किया होगा, आपको करना पड़ेगा अगर आपको अपने ड्रीम को अचीव करना है तब। तो ये बात ध्यान रखिएगा कि this is the only paper out of seven where you can score 80 to 90% score out of 200। तो ये बात आपको ध्यान रखना है, दिमाग में सबसे पहले बैठाना है, आपके दिमाग में अपने आप पर ये बिलीफ रखना है, बिलीफ करना है खुद पर। अगर ये बिलीफ आप खुद पर कर लें कि हम इतना स्कोर कर सकते हैं, तो इतना स्कोर करने के लिए उसके पीछे कुछ रोड मैप तो होगा ना। तो रोड मैप को आइए अब हम फॉलो करते हैं, जिसमें सबसे पहले हम सिलेबस देखते ही आपके दिमाग में ये बात बैठाएंगे कि इसमें बड़े क्वेश्चंस कहां से बन रहे हैं, कहां से छोटे क्वेश्चन बनते हैं।
तो ये टॉपिक देखने के बाद आपको, ये सेशन देखने के बाद वो सभी बातें आपसे क्लियर हो जाएगी। आपको कहीं पे कोई कंफ्यूजन होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। तो देखिए सबसे पहला पार्ट, जैसे कि आपका पेपर 4 का पार्ट 3 है, स्टार्ट होता है टेक्नोलॉजी से। तो टेक्नोलॉजी का सिलेबस पहले है, उसके बाद क्या है आपके एनवायरनमेंट का सिलेबस है। इसलिए वर्ष 2021 का पेपर, 20 का पेपर, 18 का पेपर, 19 का पेपर में सबसे पहले आपका स्वागत किस क्वेश्चन से किया गया है, आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन से। और जैसे हम पीसीबी यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, या आप कह सकते हैं पार्ट 1 में देखते हैं, वहां स्टार्टिंग हुआ था केमिस्ट्री से, फिर फिजिक्स से, फिर आपके बायोलॉजी से। तो जो क्वेश्चंस का जो क्रम था, जो सीक्वेंसिंग थी, वो सीक्वेंस भी वैसे ही था, केमिस्ट्री, फिर उसके बाद फिजिक्स, फिर उसके बाद बायोलॉजी। लेकिन वहाँ 3 सब्जेक्ट थे, यहाँ पे 2 सब्जेक्ट हैं। तो 2 सब्जेक्ट में यहाँ पे देखते हैं क्या है आपका, पहले आपके टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन देखे गए हैं इन जनरली, और यहाँ पे बहुत सारी बातें हैं जो मैं आपको बताऊंगा, आप हैरान रह जाएंगे। इतनी सारी एनालिसिस, इसके अंदर इतने सारे क्रक्स या निष्कर्ष निकल के आते हैं, उसी निष्कर्ष को ही तो हमको फॉलो करना है। तो स्टार्ट करें अभी सिलेबस को। तो जैसे देखते हैं आप ऊपर के सिलेबस को, आप यहाँ पे आप गांठ बांध कर रख ली, लिख लीजिए कि मैं अभी से आज अभी रिकॉर्डिंग डेट से आपको मैं गारंटीड कह सकता हूँ कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी में सबसे बड़े क्वेश्चन जो बनते हैं वो कहाँ से बनते हैं, वो बनता है आईसीटी से, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, या सूचना प्रौद्योगिकी कहो या सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी कहो, ठीक है, क्योंकि बिना कम्युनिकेशन के आपके इंफॉर्मेशन का कोई मतलब नहीं है, ठीक। तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, सूचना प्रौद्योगिकी के इस टॉपिक में हमको ये समझ में आता है कि बड़े क्वेश्चन इसी टॉपिक से ही बनते आए हैं, चाहे ओल्ड सिलेबस की बात करो चाहे न्यू सिलेबस की बात करो। तो पहली बात आपको ध्यान में रखना है कि इससे 15 नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, 15 मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे दोबारा लिख लेता हूँ सिस्टमेटिकली। तो देखिए ये एक ऐसा टॉपिक है जहां से 15 मार्क्स के क्वेश्चन आपको अभी से रेडी करके रखना है। दूसरा, यहाँ पे ऑल टाइप ऑफ क्वेश्चंस बनते हैं, ऑल टाइप ऑफ क्वेश्चन बनते हैं, मतलब 8 भी बनेंगे, 4 भी बनेंगे और 2 नंबर के क्वेश्चंस भी बनते हैं। ये बात मैंने प्रीवियस सेशन में बताया भी है कि 2 मार्क्स, 4 मार्क्स, 8 मार्क्स और 15 मार्क्स के क्वेश्चंस आपके पेपर 4 के पार्ट 1 और पार्ट 3 में पूछे जाते हैं, सेम टाइप के क्वेश्चंस, 2, 4, 8 और 15 नंबर वाले प्रश्न। जो चीजें पार्ट 1 में अप्लाई होगा सेम टू सेम पार्ट 3 में अप्लाई होगा, बस सब्जेक्ट बदल जाएंगे और उसमें ऑब्वियसली क्वेश्चन तो बदलेंगे ही बदलेंगे, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। तो यहाँ पे इस टॉपिक में देखने पर जैसे कि भारत, ग्रामीण भारत में सूचना प्रौद्योगिकी क्या भूमिका है, इसमें बड़े क्वेश्चन जो पूछे गए हैं कि रूरल इंडिया को हम उसके उदय करने में, उसको राइज करने में, ग्रामीण भारत के उदय में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का क्या महत्व है, उसकी भूमिका लिखिए। 15 नंबर के क्वेश्चंस।
अगर यहाँ पे इस ग्रामीण भारत का उदय बात करते हैं तो उसे फर्दर कई तरीके से हम डिवाइड कर सकते हैं। ओवरऑल अगर आईटी का यूज के देखें तो आपको पूछ देता, पूछ देगा कि भारत के उदय में आईटी का क्या अनुप्रयोग है। आपको यहाँ पे पूछ देगा कि, अ, आप लाइक कह सकते हैं पर्टिकुलर सेक्टर अर्बन और रूरल को डिवाइड कर दिया, तो अर्बन तो ऑलरेडी डेवलप होता है, तो रूरल को डेवलप करने की जरूरत है, तो रूरल इंडिया के डेवलपमेंट के लिए आईटी का यूज आपको पूछा है। आपको एजुकेशन में आईटी का क्या अनुप्रयोग है, बैंकिंग में आईटी का क्या अनुप्रयोग है, ये उसी के ही सेगमेंट है। अगर भारत में, भारत में, भारत के उदय में आईटी की भूमिका अगर आप समझ गए, उसे रूरल और अर्बन में डिवाइड कर लिए या अलग-अलग सेगमेंट में उसे समझ लिए, तो आपके सभी टाइप के प्रश्न उसके अंदर समाहित हो गए। रूरल आए तो रूरल लिखिए, अर्बन आए तो अर्बन लिखिए, एजुकेशन आए तो एजुकेशन लिखिए, ठीक है। इन बातों को आपको ध्यान रखना है। This is the very very important topic for the mains point of view कि आईसीटी सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी का, ठीक है। ये टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक होता है। इसमें आप कम्युनिकेशन, संचार कैसे होता है, उस संचार के डिफरेंट जो एप्लीकेशन होते हैं। अब यहाँ पे प्रौद्योगिकी वर्ड सुनते हैं ना, प्रौद्योगिकी का मतलब क्या है? साइंस यानी विज्ञान के अनुप्रयोगात्मक भाग को हम प्रौद्योगिकी कहते हैं। The application part of science is called the technology. तो विज्ञान जब अपने क्रियात्मक रूप में आता है, हम नीचे से ऊपर सैटेलाइट लॉन्च किए हैं, सैटेलाइट स्पेस में है, वो वहां पे कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, और जिसके कारण हम टीवी से लेके जितने भी कम्युनिकेशन पार्ट देख रहे हैं, ये इसी के कारण संभव हो पाया है। तो हम क्या देख रहे हैं, सैटेलाइट, सैटेलाइट तो क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस है, इलेक्ट्रॉनिक चीजें उसमें लगी हुई हैं, और उसके, उसके कारण हमको जो सेवाएं प्राप्त हो रही हैं उसे हम टेक्नोलॉजी कहते हैं। क्योंकि वो स्पेस पे है, क्योंकि वो सैटेलाइट है, दैट वी कॉल्ड, हम कहते हैं यहाँ पे स्पेस से रिलेटेड है जो, लेकिन वो क्या है, अल्टीमेटली कम्युनिकेशन पार्ट है, संचार है। तो इसलिए हम कहते हैं कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। वो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की कहो बहुत सारे सेगमेंट होते हैं, बहुत सारे भाग होते हैं, जिसमें आपके सैटेलाइट से लेके टेलीकॉम से लेके कई जनरेशन आ चुके हैं इस टेलीकॉम के, इस आपके कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के, ठीक। ये बात ध्यान रखना, जिसकी शुरुआत भारत में कब हुई थी, 1980 के दशक में हुई थी, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं तो ये बात ध्यान रखना, सभी टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं, आपको इसमें ध्यान रखना। ये पहला ही पॉइंट एग्जाम में पूछा जा चुका है, आईटी की क्या एप्लीकेशन है, तो ये आईटी के एप्लीकेशन बैंकिंग, एजुकेशन, हेल्थ, ऐसे बहुत सारे एरिया हो सकते हैं, इसके अनुप्रयोग पूछ सकता है। तो अगर आईटी के वृहद अनुप्रयोग पूछा जाएगा तो हो सकता है वो 8 और 15 में पूछा जाए। आपको यहाँ पे कंप्यूटर देख रहे हैं तो कंप्यूटर के जो अलग-अलग हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर पार्ट है, हार्डवेयर में इनपुट आउटपुट डिवाइस क्या है, और सॉफ्टवेयर में सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट क्या होता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है, आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है, ये सब बातें इसमें एग्जाम में पूछे जा सकते हैं।
इसमें कंप्यूटर से रिलेटेड जब बात आती है तो वर्म्स, वर्म्स के फिर दो टाइप आ जाते हैं आपके, सॉरी मेलवेयर, मेलवेयर के फर्दर दो टाइप हो जाते हैं कि वर्म्स और वायरस, तो ये उनके बारे में एग्जाम में पूछा गया है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है, इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बड़ा क्वेश्चन है। दूसरी बात आती है एनर्जी टेक्नोलॉजी, ऊर्जा प्रौद्योगिकी। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें कि दो, चार और आठ नंबर के क्वेश्चंस बनते हैं। देखो यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है, इन शब्दों को आप डिकोड कर लो, इन शब्दों को ही अच्छे से समझ जाइए। नवीनीकृत और अनवीनीकृत ऊर्जा के स्रोत, the renewable and non renewable source of energy. अगर ये दोनों को इंडिविजुअली पूछा तो दो या चार नंबर में पूछेगा, और एक्चुअल में दोनों को पूछेगा तो चार में, और इंडिविजुअली पूछेगा तो दो मार्क्स में पूछेगा। और यहाँ पे प्रीवियस ईयर्स के ट्रेंड भी ऐसे ही रहे हैं। इसमें यह पूछा जाता है कि सूर्य में ऊर्जा उत्पत्ति कैसे होती है, ठीक है, तो उसके, उसके पीछे कारण आपको पूछा गया है, वो भी आपके चार मार्क्स में पूछा है, ठीक है। ऊर्जा की मांग पे बेस्ड जो है आपके क्वेश्चन पूछा गया है कोप 26 से रिलेटेड, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे पंद्रह नंबर के क्वेश्चन नहीं बनते इस टॉपिक में। The second important, second most important topic of science and technology, that is the nuclear technology. Nuclear technology याद रखिएगा, ये अगेन आपका ऑल टाइप ऑफ क्वेश्चन इसमें बनते हैं। इसमें आपको एग्जाम में पूछा गया है, अभी 2021 के पेपर में पूछा है कि भारत में अलग-अलग जगह न्यूक्लियर रिएक्टर है, कहाँ पे स्थापित है, उनकी कैपेसिटी लिखिए, कितना उनका प्रोडक्शन कैपेसिटी है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। इसमें दो बड़े-बड़े क्वेश्चंस बनते हैं, बड़े-बड़े क्वेश्चंस बनते हैं। पहला है trilateral development of nuclear technology, कि नाभिकीय प्रौद्योगिकी के त्रिस्तरीय विकास को लिखिए, जिसमें कि आप न्यूक्लियर रिएक्टर किस प्रकार स्थापित हुए भारत में, डॉक्टर भाभा के योगदान के कारण जो स्थापित हुआ था उनको आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। जिसमें कि पहले हम यूरेनियम बेस्ड टेक्नोलॉजी देख रहे थे, सेकंड हम प्लूटोनियम बेस्ड टेक्नोलॉजी देखे, तीसरा हम एडवांस हैवी वाटर रिएक्टर के थ्रू हम थोरियम बेस्ड टेक्नोलॉजी हम हासिल करने वाले हैं। तो ये तीन महत्वपूर्ण ट्राइलेटरल डेवलपमेंट इसमें पूछा जाता है। ये एक ऐसा टॉपिक है जहां से ज्यादा क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम में। ये दोनों टॉपिक भी आप रेडी करके चले जाएं वन एंड थ्री को, तो आप ये मान के चलिए आपका मैक्सिमम पार्ट कवर हो गया, ठीक है। क्योंकि नीचे आप देख रहे हैं और यहाँ बीच में देख रहे हैं, यहाँ तो छोटे क्वेश्चन बन रहे हैं दो चार आठ वाले, लेकिन जो बड़े क्वेश्चन बन रहे हैं वहां पे वो आप देख रहे हैं वन और थ्री। छोड़ना किसी को नहीं है, मैं आपको बस प्रायोरिटी बताने का प्रयास कर रहा था। तो ये जो टॉपिक है आपको समझ में आ गया, इसमें क्या-क्या सेगमेंट आते हैं, इसके अंतर्गत बहुत सारी बातें आती हैं। न्यूक्लियर फ्यूजन और फ्यूजन क्या है, नाभिकीय विखंडन संलयन क्या है, इसमें आपको पूछा जाता है कि न्यूक्लियर रिएक्टर के अलग-अलग सेगमेंट, उसके मैकेनिज्म। ओल्ड सिलेबस में तो उसके आपको डायग्राम भी बनाना पड़ता था, नए सिलेबस में आपको न्यूक्लियर रिएक्टर का डायग्राम वगैरह बनाने का नहीं पूछा है।
लेकिन जब हम न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट देखेंगे तो आपको न्यूक्लियर रिएक्टर तो पढ़ना पड़ेगा ही, उसके उसके मैकेनिज्म में बहुत आसान भी है, ठीक है, जिसमें उसका मैकेनिज्म हम समझते हैं कि रेडियो एक्टिव तत्व के नाभिक का विखंडन करते हैं, उसका फ्यूजन करते हैं, फ्यूजन करने के बाद वो चेन रिएक्शन श्रृंखला अभिक्रिया चालू हो जाती है और फर्दर हम देखते हैं कि वहाँ पे थर्मल एनर्जी या तापी ऊर्जी, ऊर्जा जो है वो वेपराइजेशन एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, वो टरबाइन घुमाती है, वो फिर इलेक्ट्रिसिटी बनने लगती है। तो इस प्रकार हम नाभिकीय ईंधन न्यूक्लियर फ्यूल का यूज करते हैं और उसे इलेक्ट्रिक एनर्जी विद्युत ऊर्जा में बदलते हैं। क्लियर हो गया? तो ये एग्जाम में पूछा जाता है। इससे रिलेटेड आपको आइसोटोप, आइसोटोप क्या है, इसके अनुप्रयोग लिखिए पूछा जा सकता है दो नंबर में, है ना। तो ये बातों को ध्यान रखना है। All type of question topic बनते हैं। The second most important topic in this nuclear, in this technology part. उसके बाद देखिए भारत में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का विकास, ये एक ऐसा टॉपिक है जो आपके पूरे फंडामेंटल को क्लियर करता है। इसी कारण मैं सभी स्टूडेंट्स को जब मैं यहाँ हम ऑफलाइन क्लास जब हम करते हैं तो सबसे पहले मैं इसी टॉपिक को बताता हूँ कि भारत में अगर जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट को समझ जाएंगे तो आपका सब काम आसान हो जाता है समझना। क्योंकि अगर आप बात करें बिफोर इंडिपेंडेंस भारत में न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की नींव रख दी गई थी 1945 में। आफ्टर इंडिपेंडेंस 1958 में डिफेंस टेक्नोलॉजी रक्षा प्रौद्योगिकी की नींव रखी गई थी। और 1962 में हम देखते हैं जब इनकोस्पार नाम की कमेटी बनी थी, जो स्पेस कमेटी थी, यहां से स्पेस सेक्टर की कम, जो है आपकी नींव रख दी गई थी। तो nuclear, then the defence, then the space, ये तीनों टेक्नोलॉजी के कारण बहुत, भारत बहुत तेजी से विकास किया। फिर 80 के डिकेड में आपका आईसीटी आता है, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, और जिसका रिवॉल्यूशन आज के डेट में हम देख रहे हैं। तो ये बातें इन चारों टेक्नोलॉजी के समायोजन से, इवन आप इसमें बायोटेक्नोलॉजी भी, भी इन्वॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि यहां पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट पूछा है। तो अगर यहां पे देखें तो we are the largest manufacturer of vaccine, हम सबसे बड़े टीका के निर्माता, टीका बायोटेक्नोलॉजी का पार्ट है। हमारे यहाँ हाइल्डिंग सीड्स भी बहुत मिलती है, वो भी बायोटेक्नोलॉजी का पार्ट है। तो उन सभी बातों को लिख सकते हैं। Then the, सो आप इस टॉपिक को बहुत अच्छी तरह से अगर समझ जाते हैं तो बाकी सभी चीज़ें आसान हो जाती हैं। इसमें भारत की जो साइंस पॉलिसी है, पांचवी साइंस पॉलिसी के मुहाने पर हम खड़े हैं, तो चार साइंस पॉलिसी के हमारे अचीवमेंट्स क्या हैं, उन साइंस पॉलिसी पे आधार पे हमने कितना डेवलपमेंट किया, ये बात अगर समझ जाएंगे तो आपके कोई भी क्वेश्चन छूटेंगे नहीं। बेहतर और बहुत ही हाई लेवल के आंसर राइटिंग आप कर पाएंगे, वो कंटेंट का यूज आप सभी जगह कर पाएंगे। क्लियर हो गया? आगे बढ़े तो आगे आप बढ़ते हैं कि हम इस टेक्नोलॉजी में टेक, अच्छा इसमें कितने नंबर के क्वेश्चन आए ये मैं बताना भूल गया, लिख लेते हैं। देखिए इसमें कितने नंबर के क्वेश्चंस बनते हैं, तो ये बात ध्यान रखना, इसमें दो नंबर के क्वेश्चन ना बन के चार और आठ नंबर के क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। चलो आगे देखते हैं।
Agriculture technology the very vast topic, सबसे बड़ा टॉपिक है, लेकिन इसमें क्वेश्चंस मिनिमम पूछे गए हैं। ये टॉपिक है दो, चार, आठ और पंद्रह वाले सभी, लेकिन पंद्रह नंबर के क्वेश्चन तो नहीं पूछे गए हैं। आप इस टॉपिक को रेडी कर सकते हैं दो, चार और आठ में, जिसमें कि आप देखते हैं एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी का उद्भव कैसे हुआ, ओरिजिन कैसे हुआ, ये कैसे इमरजेंस हुआ, उसके बाद देखते हैं इसमें कैसे डेवलप होता गया और इसके जो है एग्रीकल्चर के टेक्निक्स बदलते गए, उसकी कृषि पद्धति बदलती गई। भारत में जो क्रॉप साइंस है, फसल विज्ञान जो है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस है ना, फर्टिलाइजर एंड पेस्ट कंट्रोल, कीट नियंत्रण, और भारत में जो डिसीज हैं, कौन से डिसीज, प्लांट डिसीज है ना, इससे रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये जो फर्टिलाइजर और यहाँ पे बात देख रहे हैं फर्टिलाइजर्स और पेस्ट कंट्रोल, यहाँ से अभी रिसेंट में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आपको इसमें एक बात ये भी पूछा गया है कि जो फर्टिलाइजर्स बात करते हैं, जैसे कि आप एक छत्तीसगढ़ का किसान या भारत के किसान तीन चार खाद के बिना खेती नहीं कर सकता। हम सब जानते हैं यूरिया जो क्या है, एक नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स है। दूसरा है कि डीएपी, डाई अमोनियम फॉस्फेट, तो अमोनियम फिर से नाइट्रोजन आ गया। तो जो मुख्य पोषक तत्व है, मैंने बताया था ना क्या है मुख्य पोषक तत्व है ना, इसमें कैसे याद रखेंगे, कोन पीके का मांगत हस, ठीक है। तो यहां पे carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulphur, और इसमें भी हम देखते हैं खासकर NPK, these are the, these all है ना, टोटल कितने न्यूट्रेंट होते हैं, सत्रह न्यूट्रेंट होते हैं। तो इसमें कितने, three plus three plus three, nine, nine are the macro nutrient, और उसके बाद कितने बच गए, आठ, these are the micro nutrient. ये दीर्घ पोषक तत्व है और ये क्या, ये दीर्घ पोषक तत्व नाइन है और सूक्ष्म पोषक तत्व आठ है। तो सूक्ष्म को आपको नहीं पूछा, लेकिन दीर्घ को पूछ दिया कि यूरिया डीएपी है ना, आपको यूरिया और di ammonium phosphate, DAP, super phosphate, potash, ये सब चीजें जो है उसके बिना किसान खेती नहीं कर सकता। तो आपको सीधा पूछ दिया कि नाइट्रोजन बेस्ड फर्टिलाइजर का नाम लिखिए, फास्फोरस बेस्ड फर्टिलाइजर का नाम लिखिए, ठीक है। उसके बाद पोटेशियम आधारित क्या है फर्टिलाइजर का नाम लिखिए। तो ये बातें आपको समझ जाते हैं अगर आप इसके कंसेप्ट को, तो इससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के क्वेश्चन आप बना सकते हैं। तो ये टॉपिक ऐसा है एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी वास्ट तो है, लेकिन इसमें क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा प्रीवियस ईयर्स में कम नहीं पूछे गए, कम पूछे गए, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना है। लेकिन अगर टॉपिक क्लियर करना है तो पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट क्लियर करके चलिए, क्योंकि आपका ड्रीम है एटी टू नाइंटी परसेंट स्कोर करना।
ठीक है। डिसीज में कुछ बैक्टीरिया बेस्ड डिसीज, आपके, अ, fungus based disease, viral disease, ये सब चीज़ आता है, जिसमें कि जो क्रॉप होते हैं, ठीक है, जो सीरियल्स अनाज वाले होते हैं, कुछ हॉर्टिकल्चर्स वाले होते हैं, बागवानी फसलें होती हैं, है ना, कुछ पल्सेस वाले होते हैं, दलहन फसलें होती हैं, कुछ तिलहन फसलें होती हैं, ऑयल सीड्स वाले, तो इनसे रिलेटेड डिसीज वगैरह यहाँ पे पूछे जाते हैं, है ना, जा सकते हैं कहने का मतलब। तो अगर आपको यहाँ पे इस टॉपिक को देखना है, टेस्ट एक बार रीडिंग तो आपको अच्छे से करनी पड़ेगी। हालांकि पिछले 2021, 20, 19 और 18 में देखेंगे तो बहुत ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछे गए हैं। फर्टिलाइजर से क्वेश्चन पूछे गए, इनके ओरिजिन से रिलेटेड पूछे गए, कुछ क्रॉप से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, और ये टॉपिक भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो this is the basic part of science and technology. ये बात समझ में आ गया। तो चलो अब मूव करते हैं एनवायरनमेंट की ओर। तो एनवायरनमेंट को देखते ही आपको सबसे पहले दिमाग में बैठाना है कि एनवायरनमेंट का सिलेबस आपको दो महत्वपूर्ण टॉपिक में डिवाइडेड है। पहला टॉपिक है बायोडाइवर्सिटी, दूसरा टॉपिक है आपका एनवायरनमेंट पोल्यूशन, पर्यावरण प्रदूषण। तो ये जो बायोडाइवर्सिटी टॉपिक है ये चार महत्वपूर्ण टॉपिक में फिर से कन्वर्ट का जो है कवर होता है। और ये जो बायोटेक्नोलॉजी टॉपिक है आपके एनवायरनमेंट का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है। एक बात आपको और भी शेयर करना चाहूंगा कि आपका पेपर है 75 मार्क्स का, लेकिन 75 को आधा आधा आप डिवाइड कर दोगे तो आधा 50-50 डिवाइड करोगे तो कभी भी ऐसा ट्रेंड फॉलो नहीं किया गया। हमेशा ही टेक्नोलॉजी सेक्शंस को ऊपर सप्रेस करते हुए, या कह सकते हैं टेक्नोलॉजी सेक्टर में कम क्वेश्चन पूछे गए और एनवायरनमेंट पे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए। आगे हम मार्किंग सिस्टम कहाँ से कितने क्वेश्चन आए थे समझेंगे। तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कहाँ से पूछे गए थे? आपके एनवायरनमेंट से पूछे गए हैं पिछले 4 सालों में। एक ईयर ऐसा था जो काफ़ी क्लोज था दोनों सब्जेक्ट इसमें, लेकिन हमेशा यहाँ देखते हैं कि ये हमेशा किसका जो है मोनोपोली रहा है, ज़्यादा किसका आधिपत्य रहा है यहाँ पे, वो है आपके एनवायरनमेंट का। और एनवायरनमेंट का अगर यहाँ पे ज़्यादा प्रश्न पूछे जा रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि एनवायरनमेंट की इंपॉर्टेंट जोन को हम समझ जाएं। तो इंपॉर्टेंट एनवायरनमेंट का इंपॉर्टेंट जोन क्या है? बायोडाइवर्सिटी। बायोडाइवर्सिटी को चार टॉपिक में हम पढ़ते हैं। पहला इंट्रोडक्शन पार्ट, ये देख रहे हैं इसका इंट्रोडक्शन पार्ट। इस इंट्रोडक्शन पार्ट में आप देखते हैं 2, 4, 8 नंबर के क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, जिसमें आपको क्लियर क्लियर अभी से मैं आपको बता सकता हूं कि क्या क्वेश्चन आने वाला है। क्यों बता सकता हूं? क्योंकि ऐसा मेरा अनुभव है और इस वर्ष 2021 के पीएससी में भी जब हमने यहाँ की टेस्ट सीरीज बनाई थी तो आप 25 मई से जो पेपर अभी हुआ था ना मेंस का, इसके पहले का अगर आप टेस्ट सीरीज उठा के देखिए Competition Community का, आपको 3 पेपर मिलेंगे। 3 पेपर में अंतिम 2 पेपर उठा के देखिए, 80-90 नहीं, पूरे के पूरे 100% क्वेश्चन उस टेस्ट पेपर से आए थे।
मेरी बात यकीन मत करिए, आप जाके देखिए पास्ट आपके वेबसाइट में या जो जिन्होंने टेस्ट सीरीज ज्वाइन किया था उस अभी क्रैश कोर्स के जस्ट पहले, क्रैश कोर्स मतलब 25 मई के जस्ट पहले, जो मतलब आपके मेंस पेपर के जस्ट पहले जो टेस्ट सीरीज हुआ था बिफोर मेंस, उस पेपर के दो अंतिम दो पेपर को देखिए, 100% क्वेश्चन वहां से थे। ठीक है, ये पहले भी मैं किसी दूसरे सेशन के दौरान, करंट अफेयर सेशन के दौरान बताया था। ठीक है, तो ये मेरा अनुभव है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, ये मेरा आ, आ, कहना चाहिए कि एनालिसिस होता है कि आपको ज़्यादा बेहतर से बेहतर चीज़ें प्रोवाइड मैं कर सकूं, और उसी का ही एक भाग था कि यहाँ के जो ऑफलाइन स्टूडेंट्स थे उनको मैंने देने का प्रयास किया था, जो टेस्ट सीरीज वाले थे उनको देने का प्रयास किया था, जिन्होंने भी वो टेस्ट दिया था रियल आपको क्वेश्चंस हूबहू वहाँ पे देखने को मिले मिले होंगे, क्योंकि वो पार्ट वहीं से आ, उसी से काफ़ी क्लोज था, पूरा का पूरा वहीं से आ, लिया गया था। ठीक है, वो उसे संयोग कहें या कुछ भी कहें वो आप पर है। ठीक है, तो क्या मैं क्वेश्चन अभी से कह सकता हूं आएगा, आप है ना देखते हैं जेनेटिक डाइवर्सिटी, इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी, और यहाँ पे आता है एक प्रजाति बायोडाइवर्सिटी, है ना, स्पीसीज डाइवर्सिटी, जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी और इकोलॉजिकल बायोडाइवर्सिटी। यहाँ से क्वेश्चंस ऑलरेडी मिलते हैं, चार चार नंबर के क्वेश्चन, टू या फोर, टू या फोर दिख गया है, तीनों को एक साथ शामिल कर देगा तो आठ बना देगा इसे। भारत का जैव भौगोलिक वर्गीकरण और भारत, देखो आपको यहाँ पे इस बायोडाइवर्सिटी के चार टॉपिक क्या हैं। पहला टॉपिक है, पहला पार्ट है कि इसका इंट्रोडक्शन, दूसरा पार्ट है कि भारत की बायोडाइवर्सिटी को लिखना है कि भारत एक मेगा बायोडाइवर्सिटी नेशन है और क्यों है, इसके पीछे तर्क दीजिए, आप पूरे कारण लिखिए। तो उनको लिखना होता है कि भारत में हॉटस्पॉट मिलते हैं, भारत में टेन बायोजियोग्राफिकल जोन मिलते हैं, भारत में भारत का वन फोर्थ पार्ट फॉरेस्ट है, भारत में वेटलैंड मिलते हैं, भारत में मैंग्रोव फॉरेस्ट मिलता है, भारत में वेटलैंड मिलता है, भारत में ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के भी पार्ट मिलते हैं। ऐसे बहुत सारे सेगमेंट है भारत में, एंडेमिक स्पीसीज मिलते हैं। तो ये सब बातें आपको लिखनी पड़ेगी, तभी तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। रटे रटाए किताबों में आप लिखेंगे तो वो उसके पूरे मार्क्स मार्क्स नहीं मिलने वाले। इसके पीछे आपको कंटेंट को समेट के लिखना पड़ेगा, और अगर आपको कंटेंट समेटने में या कंटेंट को एक जगह ऑर्गेनाइज करने में दिक्कत होती है तो Competition Community का जो एनवायरनमेंट और साइंस एंड टेक्नोलॉजी है उस बुक में एक बार उसे जरूर गो थ्रू कर लीजिए। कोई भी किताब पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन Competition Community के एनवायरनमेंट टेक्नोलॉजी की बुक अगर आप पढ़ लेंगे तो सोने पे सुहागा है, क्योंकि हमने इसी रिसर्च के बेस पे कि कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कंटेंट क्या होने चाहिए, क्या कंटेंट लिखें तो उसमें मैक्सिमम आउटपुट प्राप्त हो सके, इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए पूरे कंटेंट उसमें डाला है। ठीक है, लेटेस्ट एंड अपडेटेड वाला जो है पार्ट उसे आप जरूर गो थ्रू करिएगा। ठीक, तो भारत की बायोडाइवर्सिटी है यूनिट नंबर टू, मैं यहाँ पे मार्क कर देता हूं ताकि आपको आसानी जाए।
तो देखिए पहला यूनिट है ये, ठीक है, इसका आपका इंट्रोडक्शन। दूसरा यूनिट है यहाँ पे देख रहे हैं कि भारत की बायोडाइवर्सिटी है ना, और उसके बाद देखते हैं कि यहाँ पे भारत की बायोडाइवर्सिटी के बाद देखते हैं कि बायोडाइवर्सिटी का क्या इंपॉर्टेंस है एंड द ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी क्या है। देखो ये जो भारत राष्ट्रीय एवं स्थानीय स्तर की बायोडाइवर्सिटी है, एक्चुअल में इसे आप जंप करके कहाँ ले जाएंगे, सेकंड में ले जाएंगे। तो सेकंड में ले जाने के बाद आपके पास बचता है बायोडाइवर्सिटी का इंपॉर्टेंस एंड ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी। ठीक है, ये बात आपको समझना पड़ेगा कि ग्लोबल लेवल विश्व में 36 हॉटस्पॉट हैं। ग्लोबल लेवल पे हम देखते हैं कि वेरी डेंस बायोडाइवर्सिटी जोन है, डेंस बायोडाइवर्सिटी जोन है, मॉडरेट वाले हैं, वेरी लेस बायोडाइवर्सिटी वाले पार्ट हैं। उन सबको आप जोन वाइज डिवाइड करेंगे, हॉटस्पॉट के को भी लिखेंगे, है ना, और इसमें वेटलैंड से लेके सभी बातें आप, मैंग्रोव से लेके सभी बातें आप लिखेंगे। तो आपको ये दो सेकेंड यूनिट क्लियर हो गया, है ना, सेकेंड यूनिट के बाद ये थर्ड यूनिट क्लियर हो गया, ठीक, जिसमें इंपॉर्टेंस ऑफ ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी देखेंगे, है ना। उसके बाद आती है कि बायोडाइवर्सिटी का जो थ्रेटन पार्ट है, इसकी जो क्षति वाला पार्ट है कि इस biodiversity loss and threats, actual में आप इसे आप लिखेंगे, है ना, ये आपका कौन सा यूनिट हो जाएगा, फोर्थ यूनिट हो जाएगा। ठीक है, एक बात ध्यान रखना, फोर्थ यूनिट के बाद आप यहाँ पे सबसे नीचे देख रहे हैं जैव विविधता का संरक्षण, तो बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन, इसे चाहें तो आप फिफ्थ यूनिट बना सकते हैं, अदरवाइज इसके महत्व के साथ संरक्षण को भी आप उसे एक साथ पढ़ सकते हैं। ठीक है, अल्टीमेटली 4 से 5 ये यूनिट बन रहे हैं। अगर आप 5 यूनिट में डिवाइड करोगे तो जो फिफ्थ यूनिट है, लास्ट वाला जो यूनिट है, और 4 में करोगे तो महत्व को यहाँ मर्ज कर लेना। ठीक, तो अगर हम यहाँ पे इस लास्ट यूनिट को देख रहे हैं तो लास्ट यूनिट में आपको ये बात समझ में आती है, असंस्थितिक और संस्थितिक, non topological and topological type of conservation, जिसमें इसके अंतर्गत आता है इन सीटू कंजर्वेशन और एक एक्स सीटू कंजर्वेशन। ठीक है, तो in situ ex situ conservation, स्वस्थानीय बहिस्थानीय भी कहते हैं उसे, है ना। तो ये इन टोपोलॉजिकल और नॉन टोपोलॉजिकल का क्या है, उसका एक अनुप्रयोग है, उसका एक एप्लीकेशन है, या कह सकते हैं उसी सिद्धांतों पर आधारित क्या है, आ, वो संरक्षण का तरीका है, जिसमें हम नेशनल पार्क वगैरह देखते हैं इन सीटू में, और एक्स सीटू में आपके जू वगैरह को देखते हैं, और बहुत सारे एग्जाम्पल भी हैं। तो अब मैं जो क्वेश्चंस बता रहा था उस क्वेश्चन को कंटिन्यू कर लेते हैं। क्वेश्चन कंटिन्यू करते हैं तो देखिए यहाँ पे जब हम ग्लोबल, अ, इंडिया की बायोडाइवर्सिटी देखते हैं तो इंडिया बायोडाइवर्सिटी हम देखते हैं, यहाँ पे बनता है आपके 4, 8 और 15 नंबर के क्वेश्चंस। ठीक है, भारत की बायोडाइवर्सिटी को लेकर भारत जैसे तप्त स्थल की बात करते हैं तो तप्त स्थल में इसी में लिए तो आप 2 भी ले ही लीजिए, जिसमें कि आपको देखना है कि ये जो हॉट स्पॉट है एक ऐसा टॉपिक है जो 2 में भी पूछा जा सकता है, 4 में भी, 8 में भी पूछा जा सकता है, पूछा गया भी है। ठीक है, है ना, ये बात ध्यान रखना। तो ये भी एक ऑल टाइप ऑफ क्वेश्चन बन गया इसमें।
इंपॉर्टेंस की बात करेंगे तो इंपॉर्टेंस को लेंगे तो केवल दो और चार नंबर वाले हो गए, ठीक। उसके बाद ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी से अभी तक आज तक कोई प्रश्न नहीं पूछा गया है। 2018 से लेकर 21 तक के पेपर में देखेंगे ना, ये जो ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी इससे कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। लेकिन यहाँ पे मैंने इसको जेल कर दिया था, इसके साथ ध्यान रखना राष्ट्रीय स्थानीय को भारत के साथ हमने जोड़ दिया था, तो उस पर हम देखे थे ऑल टाइप ऑफ क्वेश्चन बन रहे थे ये दो चार आठ और पंद्रह, तो इसे दोबारा बताने की जरूरत नहीं है। ये भारत की बायोडाइवर्सिटी के पार्ट के अंतर्गत आता है। ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी से क्वेश्चन नहीं पूछे गए टिल डेट तक, लेकिन आप प्रिपेयर कर लें क्योंकि कब पूछ देगा किसी का भरोसा नहीं है। बायोडाइवर्सिटी लॉस की बात जब करते हैं और थ्रेट की बात करते हैं, है ना, मानव एवं वन्य जंतु संघर्ष आपके man and wild animal conflict जो है आपके आठ मार्क्स में क्वेश्चन पूछा गया है। आपको यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी थ्रेट से रिलेटेड चीजें पूछी जाती है, बायोडाइवर्सिटी लॉस उसके खतरे क्या क्या हैं, ठीक है। इवन आपको पूछा जाएगा यहाँ पे जो IUCN International Union for Conservation of Nature, IUCN की जो कैटेगरी है नौ इंपॉर्टेंट कैटेगरी है, जो नौ वर्गीकृत श्रेणियों को एग्जाम में पूछा गया है बड़े प्रश्न में। तो ये एक ऐसा टॉपिक है, यहां से फिर से बनते हैं दो चार आठ और पंद्रह, ठीक है। ऑल टाइप ऑफ क्वेश्चन बनता है बायोडाइवर्सिटी लॉस एंड थ्रेटन से, है ना, क्षति वाले टॉपिक से। और बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन की बात आती है तो यहाँ पे आता है नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में क्या डिफरेंस है, बायोस्फीयर रिजर्व और आपके नेशनल पार्क में क्या डिफरेंस है, बायोस्फीयर के क्या क्या इंपॉर्टेंट उनके आ, उनके सेगमेंट हैं और उसमें किन बातों को ध्यान रखा जाता है, उसके क्राइटेरिया क्या है, शर्तें क्या होती हैं, उनके जोन्स क्या क्या होते हैं, ये आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो आपको यहाँ पे समझना होगा कि ये जो बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन है आपके इस टॉपिक में से फिर से एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो यहाँ पे भी कितने टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, ऑल टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। अगर इन सी टू एक्स सी टू को एक साथ मिला के पूछ देगा तो पंद्रह मार्क्स के क्वेश्चन बनेंगे और अदरवाइज दो चार और आठ वाले बनेंगे। तो ये बातों को आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे आप ऑल लिख दिए, ठीक है, दैट्स इट. अब ये बात आपका एनवायरमेंट का सेगमेंट वन हो गया। एनवायरमेंट के अंतर्गत एनवायरमेंट में हम देखते हैं बायोडाइवर्सिटी सबसे इंपॉर्टेंट है, इसे चार से पांच टॉपिक में हम डिवाइड किए हैं, है ना, इंट्रोडक्शन और सबसे लास्ट देख रहे हैं कि यहाँ पे कंजर्वेशन, ये दोनों टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद सेकंड इंपॉर्टेंट है आपका बायोडाइवर्सिटी क्षति, है ना, लॉस एंड थ्रेटन्स पार्ट। और उसके बाद देखते हैं कि भारत की बायोडाइवर्सिटी जिसमें हॉटस्पॉट वगैरह भी आते हैं, ये सेकंड में आते हैं। अल्टीमेटली मैं कहूँ इसमें लेस और मोर वाली बात छोड़िए, पूरे के पूरे बायोडाइवर्सिटी को इन चार पांच यूनिट में अच्छी तरीके से समझ लीजिए, कंटेंट को लिख लीजिए, आंसर फ्रेमिंग करके रख लीजिए। ये बिफोर गोइंग मेंस एग्जाम आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है, आपका टाइम सेव होने वाला है, समय बचने वाला है और उसके रिजल्ट भी आपको बेहतर दिखने वाले हैं।
ये बात आप ध्यान रखिएगा। अच्छा, एक बात यहाँ पे एक बात ये भी समझें, चूंकि पेपर 4 है जिसे मैंने पार्ट 1 में भी डिस्कस किया था, पेपर 4 मतलब पहले दिन आप फर्स्ट पेपर दिए सुबह, शाम को सेकंड पेपर दिए, सेकंड डे के सेकंड डे में मॉर्निंग में फर्स्ट पेपर दिए और उसके बाद सेकंड डे की इवनिंग मतलब आफ्टरनून में सेकंड फोर्थ पेपर दिए। मतलब ये पेपर 4 आपको सेकंड हाफ में लिखना है सेकंड डे के, और उसके लिए आपको रात को पढ़ाई करनी पड़ेगी और रात को रिवीजन करना पड़ेगा। नॉट पढ़ाई कहा जाए, पढ़ तो आप चुके रहेंगे, लेकिन केवल रिवीजन करना पड़ेगा। तो रिवीजन आप 1-2 घंटे में क्या करेंगे जब आपके पास ये चीज़ें बुलेट पॉइंट्स और ये, ये, ये सिनॉप्सिस और ये कंटेंट, ये आंसर नहीं बनाए होंगे, तो आपको आप जानते हुए, पहले आप जानते थे लेकिन एग्जाम में जाके आप लिख नहीं पाएंगे या एग्जाम के पहले आप रिवीजन नहीं कर पाए, तो इसका आपको खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। इसीलिए याद रखना कि एनवायरनमेंट आपके पेपर 4 के पार्ट 3 में सबसे क्वेश्चन एनवायरनमेंट से ही आते हैं, और एनवायरनमेंट में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कहाँ से आते हैं? बायोडाइवर्सिटी से आते हैं। तो सभी बातों को अच्छे से समझ लेना है आपको। क्लियर हो गया? अब बात करते हैं इसके आगे second part, that is the environment pollution, पर्यावरण प्रदूषण। तो पर्यावरण प्रदूषण को देखिए, प्रदूषण देखते ही तो ऐसे हमारे दिमाग में चीज़ें चलती हैं, अरे मेरे को सब पता है। मैं भी समझता हूं कि आप सभी को एनवायरनमेंट के बारे में कुछ भी लिखने बोला जाए, ऐसे राइटिंग से लेकर सब चीज़ लिख लेंगे। मैटर वो नहीं करता कि क्या लिख रहे हैं, मैटर ये करता उसमें कंटेंट क्या डाले हैं, कितना लिख रहे हैं मैटर नहीं करता, उसमें कंटेंट या उसमें क्या घटक डाले हैं। तो आप यहां पे समझना कि एनवायरनमेंट पोल्यूशन को टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं लेना है, हल्के में नहीं लेना है, क्योंकि कुछ भी आप फेकोलॉजी लिखेंगे, कुछ भी आप अननेसेसरी केवल एलाबरेट विस्तार करने का प्रयास करेंगे, मार्क्स भी वैसे ही वैसे मिलेंगे एवरेज टाइप के। इस, इस एनवायरनमेंट पोल्यूशन में हमको समझना होगा कुछ टेक्निकल बातों को, कुछ आंकड़े डालने होंगे, कुछ इसमें इंपॉर्टेंट घटक डालने होंगे, तब इसमें ज़्यादा मार्क्स आपको मिलते हैं। ठीक है, ध्यान रखना। तो जो नोट्स पढ़े होंगे तो उसमें सब चीज़ें आपको ऑलरेडी मिलेगी। ठीक है, क्या क्या मिल देखते हैं यहाँ पे। अच्छा, ये जो एनवायरनमेंट प्रदूषण है आपको 3 पॉइंट के आधार पे इसका क्या रीज़न है, इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है और कंट्रोल मेजर्स यानी नियंत्रण के क्या-क्या उपाय हैं, इन्हीं तीनों बिंदुओं के आधार पर ही आंसर लिखना होता है। अब यहाँ पे देखते हैं दो प्रदूषण, air pollution and water pollution, ये 15 नंबर में क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब सोचिए आप कुछ भी लिख के आ जाते तो क्या 15 में आपको 15 में 14 13 मिलता? नहीं मिलता। लेकिन आप वहां पे सही चीजें लिख के आएंगे तो डेफिनेटली मिलेगा। ठीक है, अब उसके बाद जो भी छोटी छोटी चीजें देख रहे हैं आपके ओशन पोल्यूशन, समुद्री प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, तापीय प्रदूषण, ये सब के सब क्या हैं, 2 और 4 वाले हैं।
सब दो और चार नंबर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे डिकोड कर, इस कंटेंट को डिकोड करने का प्रयास कर रहा हूँ कि एयर पोल्यूशन और वाटर पोल्यूशन 15 में पूछा जाए, उसके हिसाब से ही रेडी करें। उसके अंदर छोटे क्वेश्चन आएंगे तो बन ही जाएंगे, क्योंकि आपने 15 के हिसाब से रेडी किया है। Ocean pollution, soil pollution, noise pollution और थर्मल पोल्यूशन दो और चार नंबर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक बात ध्यान रखना, ये जो थर्मल पोल्यूशन है, इस एक पोल्यूशन को आप चाहें तो थोड़ा आठ के हिसाब से भी रेडी कर लेना, लेकिन जनरली ये दो चार में ज़्यादा चांसेस हैं। न्यूक्लियर पोल्यूशन ऐसा टॉपिक है दो दो चार और आठ में आता है, ठीक, ये बात ध्यान रखना। तो न्यूक्लियर पोल्यूशन अगर आप आठ में रेडी कर लिए तो ये दोनों तो ऑटोमेटिकली रेडी हो गया, ठीक है। तो इसके पीछे आप मत पड़िएगा कि ये पंद्रह नंबर के क्वेश्चन बनेंगे। पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आप इन टॉपिक से नहीं बनते, सिर्फ ये दो ही टॉपिक से बनते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, तो ये अगेन एक ऐसा टॉपिक है जो पंद्रह नंबर के क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। अभी हम एनालिसिस करेंगे तो चीज़ें समझ में आएगी। और यहाँ पे प्रदूषण के नियंत्रण में व्यक्ति की क्या भूमिका, चार आठ में आप रेडी कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें छोटे-छोटे कुछ टर्मिनोलॉजी है, है ना, जैसे कि, अ, इसमें जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के कुछ कुछ छोटे-छोटे इसमें प्रबंधन के तरीके हैं, उन तर-, तरीकों को यहाँ पे लिख सकते हैं। तो उस केस में दो चार वाले क्वेश्चन भी आपको इसमें बन जाएंगे, है ना। दो चार आठ, आप इसे एक काम करिए, ऑल टाइप का क्वेश्चन इसमें रेडी कर लीजिए, ठीक है। तो ये टॉपिक का भी आपका पूरी तरह से पोस्टमार्टम हो गया आसानी से। इसमें अब आपका थोड़ा सा एक, एक अप्रोच तो बन गया कि हाँ इस टॉपिक में देखते हुए हमको ये बात समझ में आ गई, ठीक है। तो ये बात क्लियर हो गया। तो चलिए अब इतना पोर्शन डिस्कस करने के बाद हम आगे चलते हैं हमारे स्ट्रेटजी के तहत कि अंक के अनुसार कैसे उत्तर लिखें और इसमें अच्छी आंसर राइटिंग के क्या पैमाने हुए, ठीक है। तो अंक के हिसाब से कैसे आंसर लिखें, तो देखिए हमारे पास दो नंबर के, चार नंबर के, आठ नंबर के और पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस आते हैं। जब दो नंबर की बात करेंगे तो यहाँ पे कितने अंक, कितने, अ, शब्द सीमा होती है, तीस शब्द सीमा होती है। सा-, चार नंबर के लिए साठ शब्द, सिक्सटी वर्ड्स होते हैं, एट मार्क्स के लिए हंड्रेड वर्ड्स होते हैं और इसके लिए वन सेवेंटी फाइव वर्ड होते हैं। एक लाइन में दस शब्द, तो तीस, तीस शब्द के लिए कितना, तीन लाइन चाहिए, साठ शब्द के लिए छह लाइन, अकॉर्डिंगली एक सौ पचहत्तर के लिए करीब अट्ठारह लाइन आसपास आपको चाहिए, ठीक है, जो आपको वहां पे स्पेस दिया होता है पेपर में। अब बात करते हैं कि अंक के अनुसार उत्तर कैसे लिखें। तो जब भी आपको बड़े प्रश्न दिखे तो बड़े प्रश्न में हमको फ्लो चार्ट को हमको शामिल करना पड़ेगा, ठीक है। बड़े, आप देखो ये किसी भी उत्तर के तरीके होते हैं, किसी भी उत्तर में देखो आपको यहाँ पे पहले बड़े प्रश्न का समझ लेते हैं। Flow chart, if needed diagram, डायग्राम या चित्र यहाँ पे देखते हैं, इसे डालना पड़ेगा, है ना। उसके अलावा यहाँ पे क्या देखते हैं कि ये जो आंकड़े हैं, डेटा है, ये आपको लिखना पड़ता है, आंकड़े डालने पड़ते हैं, ठीक है। तो इसे भी जरूर शामिल करें, ठीक है। रटे रटाए आंसर लिखने के बजाय कुछ डेटा को आप मिक्स करें, जो करंट की चीज़ें पढ़े होते हैं वहाँ पे उसमें आप इन्वॉल्व कर सकते हो, ठीक है। ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि वो रटे रटाए डेटा ही लिखो, प्रोवाइडेड की रिलेटेड होना चाहिए, ठीक है, उससे संबंधित होना चाहिए, है ना। उसके बाद अगर जरूरत है तो आपको क्या डालना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा मैप। जैसे कि भारत का अगर आपको पूछा है न्यूक्लियर रिएक्टर, भारत का न्यूक्लियर रिएक्टर पूछा है तो वहां आंकड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, है ना, कितना डेटा, कितना प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो। लेकिन भारत का अगर आपको हॉटस्पॉट पूछ दिया जाए, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट, तो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट में चार हॉटस्पॉट को आप मैप के बेस पे एक बार आप रिप्रेजेंट भी कर सकते हैं, ये आपके आंसर का वैल्यू एडिशन होगा। वैसे ही बात करते हैं जब डायग्राम की, तो कहाँ डायग्राम जरूरत पड़ेगी, तो डायग्राम जरूरत पड़ेगी आपकी एनवायरनमेंट के अंतर्गत ही आपका जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी, आपके देखते हैं प्रजाति बायोडाइवर्सिटी, है ना। डायग्राम कहने का मतलब आपको यहाँ पे फ्लो चार्ट के अकॉर्डिंगली भी आप बना सकते हैं, वो डायग्राम के अंदर ही ले सकते हैं उसे, ठीक है, जिसमें कि आपको तीनों बायोडाइवर्सिटी में genetic biodiversity, species biodiversity, ecological biodiversity को आप तीन, एक बॉक्स में बना के तीन तरीके से आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। वो आपके लिए, है ना, एक अच्छा कहना चाहिए क्वेश्चन का वैल्यू एडिशन होगा, प्रोवाइडेड कि वर्ड लिमिट अलाउ करे। वैसे डायग्राम और कहाँ जरूरत पड़ेगी, डायग्राम जरूरत पड़ेगी आपकी आ, कहा जाए कि फ्लो चार्ट के हिसाब से, है ना, या फिर कह सकते हैं उसे आरेख के हिसाब से कि भारत की बायोडाइवर्सिटी, इंडिया की बायोडाइवर्सिटी को आप लिखिए कि why India is a mega biodiversity nation, Bharat एक विशाल जैव विविधता राष्ट्र क्यों है। तो यहाँ पे आपको वेटलैंड भी लिखना पड़ेगा, यहाँ पे आपको हॉटस्पॉट भी लिखना पड़ेगा, है ना। तो आप चुपचाप एरो लिखा सकते हैं, वन फोर्थ पार्ट फॉरेस्ट है, ये भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप देखते हैं भारत में क्या मैंग्रोव फॉरेस्ट मिलता है, ठीक है। भारत में क्या है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट मिलता है, ठीक है। यहाँ पे लिख सकते हैं भारत का आ, देखते हैं टेन बायोजियोग्राफिकल जोन मिलता है, बायोजियोग्राफिकल रीजन या जोन मिलता है, ये लिख सकते हैं आप। वैसे ही देखें कि भारत में एंडेमिक स्पेसीज या स्थानिक प्रजाति हम लिखते हैं, वो मिल सकता है। तो आपने क्या किया, एक बॉक्स के फॉर्म में चारों आपके आंसर के राइट हैंड कॉर्नर में या कहीं पे भी जो आपको स्पेस मिलता है, इन बातों को इस प्रकार फ्लो चार्ट में कर दिए। इसका विस्तार यहाँ पे कर लीजिए आप, ठीक है। आप सेम चीजें हैं, आप इंडिया के हॉटस्पॉट को भी कर सकते हैं, जिसमें कि चार हॉटस्पॉट हैं भारत के, चारों हॉटस्पॉट में उनका परसेंटेज कंट्रीब्यूशन कितना योगदान है भारत के कुल क्षेत्रफल, कितने एरिया को कवर करते हैं, है ना। उसके अलावा जब हम यहाँ पे एग्जाम में तो क्लियर पूछा है कि भारत के चार हॉटस्पॉट को लिखिए और कोई दो हॉटस्पॉट में पाए जाने वाली स्पीसीज का नाम लिखिए, प्रजातियों के नाम लिखिए, ठीक है। तो आपको ये बात ध्यान रखना पड़ेगा, है ना। और अंतिम बात, आपके इस आ, अच्छे आंसर राइटिंग का एक और पैमाना है कि आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो चाहे इन्वायरमेंट हो, ऑलमोस्ट 90% क्वेश्चन में आपको एग्जाम्पल लिखना है, है ना, कि एग्जाम्पल लिखना है कि हिमालयन हॉटस्पॉट और सुंडालैंड हॉटस्पॉट के बारे में लिखिए, आपको पूछा जाए तो उसकी स्पीस वहाँ क्या-क्या प्रजाति मिलते हैं ये भी लिखना है। आपको पूछ दिया कि 10 बायोज्योग्राफिकल जोन को एक्सप्लेन करिए, आपको 8 मार्क्स में क्वेश्चन पूछा है तो 10 बायोग्राफिकल जोन को केवल लिख नहीं देना, हर जगह क्या है आपको उनसे वहाँ पे पाए जाने वाली स्पीसीज का भी नाम लिखना है। जैसे कि आप डेजर्ट लिखिए, डेजर्ट क्या है, रेगिस्तान क्या है, आपके बायोज्योग्राफिकल जोन है, जैव भौगोलिक क्षेत्र में से एक भाग है, एक क्षेत्र है। तो वहाँ पे क्या बहुत बड़ी खास बात है कि वहाँ पे एक ऐसा स्पीसीज पाया जाता है सोन चिरैया, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जो एक क्या है, एक संकटग्रस्त जो है स्पीसीज है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, अति संकटग्रस्त में आता है, ठीक है। तो उस क्वेश्चन का आंसर का वैल्यू एडिशन हो गया। वैसे ही हम देखते हैं कि किसी भी प्रश्न को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी हो या साइंस या एनवायरनमेंट हो, 90% क्वेश्चन में आप एग्जाम्पल किसी न किसी तरीके से आप पुट करने का प्रयास कीजिएगा, आपका क्वेश्चन का वैल्यू एडिशन होगा, है ना। शब्दावली चयन ऐसा होना चाहिए आपका, है ना, इसमें क्या है, शब्दावली चयन ऐसा होना चाहिए कि आपको इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको आ, उस साइंस से रिलेटेड वो होना चाहिए, ताकि वो आपके प्रश्न का उत्तर का जो है स्तर जो है बढ़ जाए। इसे अभी आगे वाले पार्ट में समझेंगे भी, ठीक। तो इसमें कैसे उत्तर लिखें कहा जाए तो यहाँ पे बात समझनी है कि साइंस में रटे रटाए उत्तर लिखने के बजाय चीजों को आप समझिए और उन्हीं टेक्निकल शब्दों को जोड़ते हुए अपने तरीके से उसे लिख सकते हैं। कि यहाँ पे आपको जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी पूछ दिया या आपको रिन्यूएबल एनर्जी कह सकते हैं नवीकृत नवीनीकृत ऊर्जा पूछ दिया, तो दोनों ही के केस में आपको रटे रटाए उत्तर लिखने की जरूरत नहीं है। आप अपनी तरीके से लिख सकते हैं कि जीन स्तर पर होने वाली विभिन्नता के कारण उत्पन्न विविधता जो कहलाती है आपकी अनुवांशिक जैव विविधता कहलाती है। जैसे कि आप दो एग्जाम्पल ले लो, भारत में कितने टाइप के मैंगो खाए जाते हैं, हम सब ह्यूमन बीइंग, हम सब का एक ही नाम है होमोसेपियंस, मैंगो का एक ही नाम है मैंगीफेरा इंडिका, लेकिन कुछ आम खट्टे हैं, कुछ मीठे हैं, कुछ अलग, कुछ कम हाइट वाले, कुछ ज़्यादा हाइट वाले, कुछ जैसे ह्यूमन बीइंग की बात करते हैं तो चाइनीज अलग दिखते हैं, इंडियंस अलग दिखते हैं, जापानीज अलग दिखते हैं, यूएसए के अलग, यूरोपियन लोग कंट्री के लोग अलग दिखते हैं, है ना, निग्रो अफ्रीकन कंट्री के लोग अलग दिखते हैं। सबके बॉडी में तो सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम है, और लेकिन सब अलग-अलग दिखते क्यों हैं? अलग-अलग दिखते हैं क्योंकि उनमें जीन लेवल पे, जेने-, जेनेटिक लेवल पे क्या होती है, डाइवर्सिटी होती है। तो इसे हम जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी, आनुवांशिक जैव विविधता कहते हैं। वो किसके कारण होती है? जीन के कारण होती है। Gene is the simplest part of the body, सबसे सरलतम पार्ट होता है। जैसे सेल को कहते हैं ना, cell structural and functional unit of life, जीवन की संरचनात्मक क्रियात्मक इकाई क्या है? आपकी कोशिका। तो कोशिका के अंदर हम देखते हैं क्या है, आपके जीन पाए जाते हैं। ठीक है, तो वो बातों को आपको खैर लिखना है कि आप ज्यादा से ज्यादा इन सभी महत्वपूर्ण शब्दावली का प्रयोग करने का प्रयास करें, है ना। तो ये बात ध्यान रखना कि 30 शब्द, 60 शब्द, 100 और 175 में रटे रटाए उत्तर लिखने के बजाय अगर आप उसकी अच्छी, वो किसी भी बुक में जो भी डेफिनेशन लिखा होता है ऑलमोस्ट वो अच्छे स्टैंडर्ड का होता है, अगर उसे हूबहू लिख सकते हैं तो कोई बात नहीं, लिख लिए, और नहीं भी लिख लिए लेकिन उसके क्रक्स को समझते हुए उन्हीं भाषा का, उन्हीं शब्दावली का प्रयोग करते अपने तरीके से लिख ले, काफी हो जाएगा आपके लिए काम। तो उत्तर कैसे लिखना है ध्यान रखना कि इन बातों को आपको अपने उत्तर में शामिल करना है। छोटे प्रश्न में मैं समझ सकता हूँ वहाँ पे आप डायग्राम नहीं बना पाएंगे, तो 2 और 4 में आपको डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है। फ्लो चार्ट अगर कर सकते हैं अप्लाई तो करिए, है ना। आंकड़े तो आप कहीं भी, भी डाल सकते हैं, चाहे 2 हो, 4 हो, 8 हो या 15 हो, है ना। आपको मैप भी छोटे प्रश्न में नहीं बना सकते 2 और 4 में, लेकिन 8 और 15 में बना सकते हैं अगर रिक्वायर्ड है। अगर वहाँ पे अननेसेसरी भी नहीं बनाना है, जहाँ रिक्वायर्ड ही नहीं है, ज़बरदस्ती स्पेस को आप ऑक्यूपाई कर रहे हैं, है ना। कहाँ पे मैप बनाना है ऑलरेडी आपको पता चल भी जाएगा जब आप इन सब्जेक्ट को पढ़ना स्टार्ट करेंगे या पढ़े होंगे तो आपको ये बात समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे मैप जरूरत पड़ती है। ठीक है, ये बात ध्यान रखना। तो इन शब्द सीमा को ध्यान में रखते हुए इन आंकड़ों का, इन घटकों का आपको समावेश करना है। ठीक है, ये बात ध्यान हो गया आपको, क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं हम, आगे बढ़ते हैं हम कि इसमें 180 मार्क्स कैसे हासिल किया जाए। तो अभी जो मैं सेगमेंट बोला हूँ उसी को अप्लाई करना है। अप्लाई क्या करना है, आपको डेटा डालना है, आंकड़े डालने हैं, आपको रिक्वायर्ड है तो मैप डालना है, आपको यहाँ पे रिक्वायर्ड है तो यहाँ पे क्या डालना है, आपको फ्लो चार्ट बनाना है। ठीक है, और सबसे इंपॉर्टेंट में से एक पार्ट क्या है, यहाँ पे जो उत्तर का प्रेजेंटेशन है, प्रेजेंटेशन ये उसका प्रस्तुतिकरण आपको सरल तरीके से करना है। बहुत ही क्लिष्ट और बहुत ही जटिल शब्दों के उपयोग करने के बजाय आप उसके टॉपिक में पूछा क्या है इस पर फोकस करना है। भूमिका नहीं बांधनी है ज़्यादा। जो क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा गया है साइंस में सिर्फ उसे लिखिए, लेकिन ध्यान क्या रखना है, प्रीवियस स्लाइड में मैंने बताया, आंकड़े जरूरत है आंकड़े लिखिए, उदाहरण एग्जाम्पल जरूरी है। Presentation with example always, Presentation with example, example के साथ प्रेजेंट करने का प्रयास करें। इफ नीडेड आप यहाँ पे क्या डेटा तो हम लिख चुके हैं, इफ नीडेड फ्लो चार्ट बनाएं, ठीक है, इफ नीडेड फ्लो चार्ट बनाएं। और यहाँ पे आप चाहें तो करंट अफेयर्स के डेटा को यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे यूनिट हैं, भारत के टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट में करंट का डेटा यूज़ कर सकते हैं, भारत में एनर्जी सिनेरियो ऊर्जा का क्या परिदृश्य वहाँ पे आप डाल सकते हैं, भारत में बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड नए डेटा जो पब्लिश होते हैं वो आप डाल सकते हैं, पॉल्यूशन के डेटा नए डाल सकते हैं, ठीक है, ये सब है करंट अफेयर्स के डेटा हम डाल सकते हैं। इसी कारण तो हम करंट अफेयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू भी स्ट्रेस देते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आप इसमें लर्न कर सकें, चीज़ों को वहाँ इन्वॉल्व कर सकें, ठीक है, ये बातों को ध्यान रखना है। और अल्टीमेटली कभी भी ये नहीं भूलना है कि आपकी शब्द सीमा भी एक महत्वपूर्ण भाग होता है आपकी आंसर राइटिंग का। आप इस प्रकार लिखने का प्रयास ना करें कि आपकी शब्द सीमा ही खत्म हो गई और आप उत्तर को पूरी तरह से समाप्त ही नहीं कर पाए। तो शब्द सीमा के दायरे में आप उसे सीधा टू द पॉइंट लिखने का प्रयास करें, भूमिका मत बांधिए। निष्कर्ष एक बार महत्वपूर्ण भाग हो सकता है, भूमिका की कुछ खास भूमि यहाँ पे प-, उसका रोल होता नहीं है। प्रश्न जो पूछा है उस प्रश्न को लिखिए, उदाहरण लिखिए, डेटा लिखिए, मैप डालिए, इफ नीडेड फ्लो चार्ट बनाइए, जो भी चीज़ डालिए। और चाहे तो अल्टीमेटली हम आगे का रोड मैप बता सकते हैं कि भविष्य में हम कहाँ पे जा रहे हैं। लाइक हम आपको पूछा जाए कि, आ, जैसे कि दो टेक्नोलॉजी, यहाँ पे एक बात समझिएगा, दो टेक्नोलॉजी, एक है डिफेंस टेक्नोलॉजी, दूसरा स्पेस टेक्नोलॉजी। ये आपके मेंस के सिलेबस में है ही नहीं, तो इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि मेंस में नहीं ब-, लिख सकते उसे। भारत के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के विकास में आपको स्पेस और डिफेंस के योगदान को लिखना पड़ेगा, क्योंकि उसके बिना आपको देखो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी तो सिलेबस में है तो वो मान लिए, उसे आपने पढ़ा था, लेकिन डिफेंस और स्पेस जो है आपके मेंस के सिलेबस में नहीं है, लेकिन प्रीलिम्स का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है और उसके डेटा को आप वहाँ टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट में यूज कर सकते हो। वो डेटा को वहाँ डालो कि वी आर, आ, आ, मतलब, we are on way to launch our the most, India's first man mission to the space. Bharat के अपने प्रथम मानव मिशन के हम मुहाने पे खड़े हैं जो इस वर्ष हम छोड़ने वाले हैं। और जब आप मेंस लिख रहे हो, हो सकता है कि पहला दूसरा सेगमेंट, पहला दूसरा जो है पार्ट ऑलरेडी हम लॉन्च कर चुके हों, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो चीज़ें कहीं पे भी हम समाहित कर सकते हैं। यकीन मानिए अगर आप इन बातों को ध्यान रखेंगे तो उसके साथ में एक शब्द मैंने क्या कहा था, ये कहा था साइंस, विज्ञान अपने आप में ये शब्द ही काफी है कि इसमें 200 में 160 टू 180 स्कोर आप कर सकते हैं।
आपने अपने स्कूल्स में, कॉलेजेस में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स को देखे, हम में से कई लोग ऐसे रहे जो अपने एकेडमिक्स में इन पेपर्स में मैक्सिमम टू मैक्सिमम मार्क्स हमने अचीव किया है। तो ये बातें आपको मैं इसलिए विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि अगर हम इसके इन बारीक पहलुओं को जोड़ते हुए सही कंटेंट लिख डालें, एक बार प्रयास तो करके देखिए, नहीं आया तो उस समय आप मुझे कहिएगा। मैं आपकी भलाई के लिए कह रहा हूं कि अगर आप अभी भी सेलेक्ट होने के लिए सोच रहे हैं तो उससे आगे का सोचिए, आप मेरिट में आने का सोचिए, टॉप करने का सोचिए, और वो ऐसे ही हासिल नहीं होता, उसके पीछे स्ट्रेटजी बनानी पड़ती है। वो स्ट्रेटजी में एक रोड मैप होता है, उस रोड मैप के कंटेंट या घटक होते हैं और ये घटक को आपको अप्लाई करना पड़ेगा। छोटे-छोटे लक्ष्यों से बड़े लक्ष्य हासिल होते हैं, आप सभी जानते हैं। तो यही तो वो छोटे-छोटे पार्ट हैं, वही छोटी-छोटी टेक्निकल बातें। क्लियर हो गया आप सभी को? तो ये याद रखिएगा, बिलीव रखिएगा, this is the subject, this is the part of science. ये विज्ञान का भाग है और विज्ञान में आपको मार्क्स पूरे के पूरे मिल सकते हैं, है ना। ये 80-90% मैंने आपको ऐसे ही किया कहा है रेंज। हो सकता है आप 90 अबव चले जाओ, या हो सकता है जो एवरेज परफॉर्मर, जो आप थे उससे आपका परफॉर्म काफी इंक्रीज हो जाए, हो सकता है 160 आप स्कोर करने लगो। कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार मेंस लिख रहे होते हैं, उनके लिए ये गोल्डन टिप्स है कि एक बार आप एफर्ट इस पेपर में लगा के देखिए, जो आपका मेंस के बाद इंटरव्यू आपको प्राप्त नहीं हो पा रहा है, अब आने वाले समय में डेफिनेटली प्राप्त होगा अगर बाकी पेपर में अच्छा किए और इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा एज आपको मिल गया है। थोड़ा एक्स्ट्रा एज कहने का मतलब एक ऐसा सब्जेक्ट जिसमें आप इनपुट भी पूरा देते हैं और आउटपुट भी मैक्सिमम प्राप्त होता है, तो वो ये वो सब्जेक्ट है, ये वो पेपर है, पेपर 4, ठीक है, जहां पे आप थोड़ा मेहनत ज्यादा करिए, एक बार करके देखिए, करने के बाद आप इसका आउटपुट डेफिनेटली बहुत अच्छा प्राप्त करेंगे। हाँ, एक बात इसमें क-, जो है इंपॉर्टेंट है भाई, कंटेंट भी आप में उसमें भी दम होना चाहिए। बासी कंटेंट वही वही पुरानी, आ, चीज़ों के साथ आप लिखेंगे तो मार्क्स भी वैसे ही मिलेगा। कुछ तड़का डाला, एक करंट अफेयर्स का पार्ट डालिए, कुछ उसमें आपको इतने सारे मैंने करंट का अप्लाई करने का जोन बता दिया है ना, इसे पढ़ते हैं, कोई डाउट है तो आप भी और भी पूछ सकते हैं कि कहाँ पे हम क्या डेटा अप्लाई करें। कनेक्ट टू टीचर का तो ऑप्शन ऑलरेडी हमारे वेबसाइट में, आ, Competition Community में ऑलरेडी अवेलेबल है, आप उसके लिए कोई रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप पूछ सकते हैं हमसे क्वेश्चन, ठीक है। तो पूछिए, कोई डाउट है तो, अदरवाइज यहाँ पे अप्लाई करिए और बिलीव रखिए ये साइंस के सब्जेक्ट है, यहाँ पे आप स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, तो आगे बढ़ते हैं हम प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस, पास्ट ईयर के एनालिसिस पर। पास्ट ईयर के एनालिसिस की बात करते हैं तो चलिए अब हम देखते हैं प्रीवियस ईयर के एनालिसिस को। तो प्रीवियस ईयर एनालिसिस को जानने से पहले हमको एक बात ध्यान रखना पड़ेगा कि पार्ट 1 और पार्ट 3 है।
तो पार्ट वन और पार्ट थ्री की जब बात करते हैं तो याद करिए मैंने बताया था इसमें केमिस्ट्री, इसके बाद फिजिक्स और इसके बाद यहाँ पे मैंने बताया था ये है बायोलॉजी। तो ये पार्ट वन से कितने नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं? तो 75 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो क्या ये 75 तीन पार्ट में इक्वली डिवाइडेड होता है? 25, 25 और 25 में। तो मैंने उसका आंसर क्या कहा था? नो कहा था। और हमने कैसे प्रश्न पूछे थे उसको भी समझा था। तो पार्ट वन वाले एनालिसिस वीडियो को एक बार जाके देखिए कि कैसे ट्रेंड फॉलो किए गए हैं। तो सिमिलरली पार्ट थ्री में भी क्या आता है? पार्ट थ्री में हमारे पास आता है टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी आता है और दूसरा आता है इन्वायरमेंट। तो इन्वायरमेंट की बात हम जब करते हैं तो क्या इसमें ये जो 75 मार्क्स है ये 50-50% में डिवाइड हो जाएगा क्या? नहीं, इसका आंसर भी नो है, क्योंकि हम देखते हैं कि हमेशा ही हावी कौन सा सब्जेक्ट रहा, इन्वायरमेंट हावी रहा है टेक्नोलॉजी पर। एक साल ऐसा रहा है जब टेक्नोलॉजी भी पूरी चुनौती दिया था, मतलब उसका सेगमेंट भी ज़्यादा था, उसके आसपास था। लेकिन हमेशा आप याद रखिएगा एनवायरनमेंट के ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस बन रहे हैं 75 में, और बनने के चांसेस भी ज़्यादा हैं क्योंकि इसका कंटेंट ही वैसा है, ठीक है, इसके अंदर के जो कंपोनेंट या घटक ही ऐसे हैं। तो प्रीवियस ईयर्स एनालिसिस में हमको दिमाग में ये बैठाना अच्छी तरीके से है कि 50-50% क्वेश्चन नहीं पूछे जाते कभी, इसका पे हमेशा इसका जो है प्रश्न ज़्यादा, अंक ज़्यादा इससे पूछे गए हैं और कम इससे पूछे गए हैं। अब यहाँ पे बात आती है कि जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं हमारे पास आ रहा है क्या है, दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर और पंद्रह नंबर। तो इन नंबर को अगर आप देखें तो सबके क्या है, कोई भी कोई भी पेपर में क्या होते हैं, अलग-अलग उसमें खंड होते हैं। तो यहाँ पे पांच खंड होते हैं, यहाँ पे पांच खंड में चौथा खंड आपका गायब दिख रहा है। क्यों दिख रहा है? क्योंकि वो आपके किसका पार्ट होता है, किसका पार्ट होता है, ये आपके जो है दस नंबर वाला होता है और दस नंबर वो भाग दो में आता है, ठीक है। तो आइए इसे हम समझते हैं कि दो नंबर जिसको आंसर तीस शब्द में करना है, चार नंबर जिसका आंसर साठ शब्द में, आठ नंबर जिसका सौ शब्द में और पंद्रह जिसका आंसर वन सेवेंटी फाइव शब्द में करना है। तो इसे थोड़ा सा दूसरे एंगल से समझते हैं। किस एंगल से समझते हैं कि कितने प्रश्न किस साल पूछे जाते हैं और इसका क्या पैटर्न है। इस पैटर्न को, पैटर्न की बात करते हैं तो ध्यान रखना दो नंग, दो अंक वाले जो है कुल कितने प्रश्न पूछे जाएंगे खंड एक से, जैसे कि यहाँ पे इसे ऐसा लिखें, है ना, इसे दूसरे तरीके से लिख देता हूं ताकि आपको बेहतर समझ आए।
कि दो नंबर वाले, दो नंबर वाले जो है आपके प्रश्न जो पूछे जाते हैं, ये दो नंबर वाले कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, तो दो नंबर वाले आपके आठ प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आठ दूनी कितना हो गया, सोलह हो गया। तो सोलह प्रश्न जो पूछे जाएंगे, तो जो आठ प्रश्न पूछे जा रहे हैं, क्या अब आपका क्वेश्चन होगा कि टेक्नोलॉजी के चार और एनवायरनमेंट के चार? अगर इसका कहें तो तीन साल में ऐसा बिल्कुल फोर प्लस फोर हुआ है, लेकिन एक साल 2018 में हम देखते हैं टेक्नोलॉजी ज्यादा पूछ दिया था टू मार्क्स में और एनवायरनमेंट कम पूछ दिया था टू मार्क्स में। तो यहां पे एक बात समझने वाली क्या है कि प्रश्न निर्धारित है कि आठ ही प्रश्न आएंगे किसके, दो नंबर वाले। लेकिन आप तीन साल ऐसा देखते हैं 2021, 20 और 19 जब देखते हैं कि इक्वली वो डिवाइडेड है, एक साल ऐसा है नहीं पूछा है। ठीक है, तो हम क्या माने कि ऐसा ट्रेंड फॉलो किया जाएगा, तो श्योरिटी के साथ हम नहीं कह सकते। हाँ, ये कह सकते हैं आप इसी माइंडसेट के हिसाब से रेडी रहिए कि हाँ इसमें थोड़ा सा ये इक्वली पूछने की प्रया कोशिश कर रहा है। ठीक है, क्योंकि हम लेटेस्ट ट्रेंड को समझेंगे तो 21 का और 20 का आप ज़्यादा मान सकते हैं, तो फोर प्लस फोर तो वो आया हुआ है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे टेक्नोलॉजी के चार क्वेश्चन क्या थे। देखो रैम, कंप्यूटर में रैम क्या है, रैंडम एक्सेस मेमोरी क्या है। आप देखते हैं संचार के चार क्षेत्र जिसमें कंप्यूटर का यूज किया जाता है, है ना। 2000 ये देख रहे हैं 21 का अभी लेटेस्ट ईयर का जो है एग्जिस्टिंग ईयर में जो पेपर हुआ था मई 2022 में, उसका पेपर है ये। तो इसमें आपको पूछा है, देखो आईसीटी मैंने बताया था ना, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। शुरू के तीन टॉपिक में से, शुरू के तीन प्रश्न में तीनों के तीनों आईसीटी के क्वेश्चन, तो मैं इसीलिए तो स्ट्रेस दिया था कि आईसीटी सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। ठीक है, सूचना प्रौद्योगिकी क्या है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी टू मार्क्स में अगर पूछ दिया है तो आप इसमें भी एग्जाम्पल, इसमें भी एग्जाम्पल, इसमें भी एग्जाम्पल लिख सकते हैं। ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं कि न्यूक्लियर रिएक्टर में किन अभिक्रियाओं के कारण ऊर्जा उत्पन्न होती, केवल नाम लिखिए। तो आप केवल नाम लिखिए तो केवल न्यूक्लियर फिजन, नाभिकीय विखंडन लिख के नहीं आना है, न्यूक्लियर फिजन को समझाना है, उसके नीचे उसका रिएक्शन अभिक्रिया का नाम भी लिखना है कि न्यूक्लियर फिजन में क्या होता है। एक बड़ा न्यूक्लियस टूट के दो छोटे न्यूक्लियस में डिवाइड होता है, तीन न्यूट्रॉन निकलते हैं, वो तीन न्यूट्रॉन फिर आके अटैक करता है उनके मदर नाभिक पर, मदर न्यूक्लियस पर, फिर से तीन दो है डिवाइड हो जाएगा, फिर से तीन न्यूट्रॉन निकलेगा, वो तीनों फिर से आके अटैक करेंगे। तो फिलहाल आपको वो जो चेन रिएक्शन श्रृंखला अभिक्रिया उसे आपको लिखना होगा। और यहाँ पे आपको है ना कैसे उत्पन्न होती है इसका पूरा आपको न्यूक्लियर फिजन को आपको समझाना होगा।
नाभिकीय विखंडन को समझाना होगा। तीस शब्द में सफिशिएंट है, कहीं पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आप थोड़ा दिमाग में बैठा के चलिएगा कि हमको 16 अंक ही पूछे जाते हैं आपके दो अंक वाले। तो 16 अंक मतलब दो into eight, two into eight मतलब आप हो गया 16 मार्क्स। क्लियर हो गया। वैसे ही देखते हैं आपका टेक्नोलॉजी का के बाद क्या आपके एनवायरनमेंट का, तो एनवायरनमेंट वाले पार्ट में भी देखिए in situ ex situ conservation क्या है, टू मार्क्स में पूछ दिया। इसी क्वेश्चन को चार में भी पूछ सकता है, इसी क्वेश्चन को आठ में भी पूछ सकता है, और कैन यू बिलीव कि इसी क्वेश्चन को पंद्रह में भी पूछ सकता है। अगर इसका पूरा विस्तृत ब्यौरा लिखा जाए तो ये सभी टाइप के प्रश्न के हिसाब से बना है। भारत में चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट को लिखिए, चारों हॉटस्पॉट में अगर लिख रहे हैं तो चार का सिर्फ नाम नहीं लिख देना है, चारों का नाम लिखिए। दस बायोज्योग्राफिकल जोन में और चारों के ब्रैकेट उसके सामने सामने लिखिएगा स्पीसीज का नाम, किस क्षेत्र में मिलते हैं उसका भी नाम लिखना है, है ना। इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि सिर्फ चार नाम लिख दिए, है ना, ट्रांस हिमालय, हिमालय आप लिख दिए, आपका वेस्टर्न घाट और डेजर्ट या पेनिनसुलर इंडिया, इस टाइप से चार लिख दिए तो उसमें चार मार्क्स आपको टू मार्क्स नहीं मिलने वाले। आपको लिखिए, तीन लाइन लिखा है भाई, तीन लाइन में आपको एटलीस्ट इसके ब्रैकेट में किस क्षेत्र को कहते हैं। आप पेनिनसुलर इंडिया कहेंगे तो किस क्षेत्र में लिखेंगे तो बहुत बड़ा एरिया वो कवर करता है, तो उसके बजाय आप क्या करेंगे उससे रिलेटेड कुछ वैल्यू एडिशन वाले पॉइंट लिख रहे हैं, ये कितना प्रतिशत भारत का है, या फिर कह सकते हैं कौन से स्पीसीज वहां मिलते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो यहाँ पे लिखेंगे जल प्रदूषण के कारण जो है एक जीवाणु जनित या प्रोटोजोआ जनित जो है बैक्टीरियल प्रोटोजोअन डिसीज को आपको लिखना है, तो ये एक पार्ट होता है। वैसे ही भारतवर्ष जैव विविधता के चार हॉटस्पॉट का नाम लिखिए, चार हॉटस्पॉट में भी चारों का नाम, और यहाँ पे आप देख रहे हैं छोटे प्रश्न है तो मैप ना भी बनाए चलेगा, लेकिन एटलीस्ट परसेंटेज तो लिख ही लिए, एटलीस्ट इनके एक दो स्पीसीज का नाम, दो दो, एक एक दो दो स्पीसीज का नाम लिख लीजिए कि उस क्षेत्र में हॉटस्पॉट है। हॉटस्पॉट क्यों कहते हैं उसकी शर्त नहीं पूछा है, लेकिन हॉटस्पॉट के बारे में एक सेंटेंस जरूर आप लिखें कि अत्यधिक जैव विविधता घने क्षेत्र होते हैं, हाईली बायोडाइवर्सिटी डेंस जोन होते हैं, और उसका एक पार्ट ये होता है वो थ्रेटन पार्ट भी होता है, वो एक प्रकार का क्या है क्षतिग्रस्त पार्ट भी होता है, ताकि वहां पे उसे सेंसिटिव माना जाए, मतलब स्पीसीज रिचनेस भी होगी और दूसरा वहां पे वो थ्रेटन एरिया भी होगा, उसे हम बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट कहते हैं। तो चार नाम पूछा है तो सीधा सीधा आपको डेफिनेशन पे नहीं जाके है ना वो लाइन लिख दें कि हाई बायोडाइवर्सिटी जोन होता है और भारत में चार हॉटस्पॉट हैं, उनका परसेंटेज और उसमें एक पाए जाने वाले एक दो स्पीसीज का नाम जरूर लिखें आप। ठीक, चार नंबर, दो नंबर हो गए तो अब चार नंबर पे आते हैं। तो दो नंबर वाले चार प्लस चार मतलब आठ प्रश्न हो गए, मतलब सोलह नंबर के प्रश्न हो गए। अब बात करते हैं चार अंक वाले, तो फोर अंक वाले देखना टोटल कितने आएंगे, टोटल यहाँ पे बीस अंक के प्रश्न आएंगे, टोटल ट्वेंटी मार्क्स आएंगे। तो ट्वेंटी मार्क्स आएंगे तो यहाँ पे चार अंक वाले एक, तो कितने टोटल हो गए? टोटल पाँच क्वेश्चन आएँगे, तो फाइव फोर जा इंटू ट्वेंटी हो जाएगा, पाँच चौ बीस हो जाएगा, मतलब बीस अंक है, चार एक का अंक है, तो कितने प्रश्न पूछे जाएँगे? तो पाँच ही प्रश्न पूछे जाएँगे। अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग सी बात समझिए, क्या एनवायरनमेंट और टेक्नोलॉजी के सेम टू सेम क्वेश्चन पूछे जाएँगे? पहले तो ये ढाई ढाई प्रश्न पूछने की संभावना है नहीं, तो यहाँ पे क्या है, ऑब्वियसली एक थ्री एक टू हो सकता है, लेकिन इसमें भी कोई श्योरिटी नहीं है। आप देखेंगे कि इसमें जो ट्रेंड फॉलो किया गया, देखिए यहाँ पे गैप देने का मतलब ही क्या, ऊपर वाले दोनों टेक्नोलॉजी के है, रोम क्या है, रीड ओनली मेमोरी क्या है, है ना, न्यूक्लियर रिएक्टर के संयंत्रों के नाम लिखिए, आपका पूछ दिया फोर नंबर में, दोनों टेक्नोलॉजी का है, तो टू टी मैंने लिख दिया। इसके बाद थ्री बी थ्री जो है इन्वायरमेंट लिख दिया यहाँ पे, जिसमें कि बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट, देखो सेम क्वेश्चन को रिपीट कर दिया है। भारत जैव विविधता का हॉटस्पॉट है और भारत तप स्थल में होने वाले जो क्राइटेरिया होते हैं, जो दोनों क्राइटेरिया मैंने बताया कि उस क्षेत्र में more than 1500 vascular endemic plant होने चाहिए, है ना, क्या कह सकते हैं, संवहनी स्थानिक पौधों की प्रजातियाँ होनी चाहिए, तो वो पहला क्राइटेरिया। दूसरा उसमें कह सकते हैं कि इसका 70% पार्ट उसका मूल प्राकृतिक वनस्पति का आवास, ओरिजिनल प्राइमरी वेजिटेशन का मूल पर्यावास जो है नष्ट हो रहा हो जाना चाहिए, तो वो दो दूसरी क्राइटेरिया होती है, ठीक है। यहाँ मूल प्राइमरी वेजिटेशन क्या है आप सर्च करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात है उसमें, है ना। तो यहाँ पे दो बात आप सम, समझ में आ गया, तो इसको लिखना है ये चार नंबर के हिसाब से। तो यहाँ पे आपको एग्जाम्पल की डिमांड भी कर रहा है, इसको परसेंटेज की भी डिमांड कर रहा है, और इसमें जो दो क्राइटेरिया है उसको भी आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, कि टोटल इंडिया के आ, मतलब टोटल आ, कह सकते हैं ज्योग्राफिकल एरिया का कितना परसेंट पार्ट क्या है हॉटस्पॉट एरिया में कवर होता है, विश्व का कितना प्रतिशत भाग, भाग भारत में मिलता है, ये सब परसेंटेज इसकी डिमांड है, ठीक है, इस क्वेश्चन की डिमांड है, इसमें आप देख रहे हैं क्लियर क्लियर, ठीक, क्योंकि क्राइटेरिया लिखेंगे तो वो सब चीज़ लिखना पड़ेगा। नेशनल पार्क और यहाँ पे अभ्यारण्य में सेंचुरी में डिफरेंस है, तो यहाँ पे इस प्रश्न को इसमें फोर अपन फोर मिल सकता है, ये जितने भी प्रश्न दिख रहे हैं इसमें आपको फोर अपन फोर वाले चांसेस हैं, आप बस अच्छा कंटेंट लिख सकते हैं। इसमें आप देखते हैं कि राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य में कैसे फोर अपन फोर आपको हासिल किया जाए, तो इसमें याद रखना कि इन दोनों 1972 के एक्ट के थ्रू क्या है रेगुलेट होते हैं, लेकिन डिफरेंस पूछा है तो दोनों अलग-अलग परिशिष्ट या अपेंडिक्स में रेगुलेट होते हैं, उसे आप लिख सकते हैं। नंबर्स इसमें अलग-अलग हैं, ये लिख सकते हैं। इसमें क्या है हाई डिग्री ऑफ जो है आपका प्रोटेक्शन होता है नेशनल पार्क में, और relatively less degree of protection होता है आपके सेंचुरी में, है ना। और सेंचुरी हमेशा अपग्रेड किए जा सकते हैं नेशनल पार्क में, लेकिन नेशनल पार्क कभी भी सेंचुरी में डिग्रेड नहीं किए जा सकते, है ना। ये बात समझ में आई। ऐसे पॉइंट्स आप लिखिएगा सीएनजी क्वेश्चन, अच्छा यहाँ पे एक छोटा सा करेक्शन आप देख लीजिए कि ये जो सीएनजी क्वेश्चन है, सीएनजी क्वेश्चन एक्चुअल में टेक्नोलॉजी का है, तो टेक्नोलॉजी को आप थ्री टी कर लीजिए और इसे टू ई कर लीजिए, कोई बात नहीं, ये माइनर मिस्टेक है मेरे द्वारा, है ना, आप एक्सेप्ट करता हूँ इसे। तो सीएनजी एक्चुअल में ऊर्जा प्रौद्योगिकी का पार्ट है और ऊर्जा प्रौद्योगिकी आपके किसमें है, टेक्नोलॉजी में है। तो यहाँ पे इसे तीन टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन पूछे हैं, दो एनवायरनमेंट के पूछे हैं। अब ये ट्रेंड को आप ध्यान में रखे रहिएगा। आगे हम देखते हैं सीएनजी में भी आप लिख सकते हैं कंप्रेस नेचुरल गैस, सिंपल सी बात है। अब यहाँ पे देखिए आगे, अब आपके पास आता है आठ मार्क वाले क्वेश्चन। तो आठ मार्क्स वाले में हम पीसीबी में क्या देखे थे, केमिस्ट्री के एक, फिजिक्स के एक, बायो के एक, एक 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 क्वेश्चन हर साल पूछा है, उसमें कोई दिमाग लगाना ही नहीं है, तीनों के एक क्वेश्चन पूछता था। इसमें कुछ अलग बात है, इसमें कुछ अलग बात है, आप हैरान रह जाएंगे। 2021 के पेपर में आठ मार्क्स के क्वेश्चन में टेक्नोलॉजी के कोई क्वेश्चन नहीं थे। तीनों देखो, thermal pollution environment, photochemical smoke environment, biodiversity environment, देखो तीनों क्वेश्चन मिला के दे दिया तो आपको आठ मार्क्स का क्वेश्चन बन गया। मैंने बताया था ना बायोडाइवर्सिटी में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। क्लियर हो गया आप सभी को? तो आप इस बात को लेकर थोड़ा स्ट्रेटजी बनाइएगा। क्या स्ट्रेटजी, क्या बात को ध्यान रखना है कि इस टॉपिक से प्रश्न पूछे जाएंगे, मतलब इस सब्जेक्ट से प्रश्न पूछे जाएंगे एनवायरनमेंट और टेक्नोलॉजी मिलके 75, जिसमें ज्यादा परसेंटेज ऑफ चांसेस, मतलब जहां पे प्रोबेबिलिटी ऑफ चांसेस, प्रोबेबिलिटी जिसमें ज्यादा है क्वेश्चन पूछे जाने की, वो एनवायरनमेंट है, क्योंकि हर साल ऐसा हुआ है, एक साल को छोड़ के वो काफी क्लोज था। और उसमें भी आपको ये बात समझनी है कि बायोडाइवर्सिटी बहुत इंपॉर्टेंट है और बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड देखो क्वेश्चन बार बार देखने को मिल रहा है, और अभी से मैं गारंटीड कह सकता हूं बायोडाइवर्सिटी को रेडी करके जाइए, आपका एनवायरनमेंट का 50, 60, 70% पार्ट टॉपिक कवर हो गया। ठीक है, तो यहां पे इस ट्रेंड को देखिए कि तीनों के तीनों आपके एनवायरनमेंट से क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आप एनवायरनमेंट को बहुत स्ट्रांग आपको करना है ताकि पूरे के पूरे मार्क्स मिले। ठीक, ये बात ध्यान रखना है। क्लियर हो गया आप सभी को? तो आठ मार्क्स के हिसाब से अब यहाँ पे बात होती है आगे, फिर मैं आपको बताऊंगा कि ओवरऑल कितने प्रश्न पूछे गए थे। ठीक है, लास्ट पार्ट आता है दैट इज आ 15 नंबर के क्वेश्चंस। तो 15 नंबर के क्वेश्चन में दो क्वेश्चन रहते हैं, एक और या अथवा में रहता है। ठीक है, जिसमें कि आप देखते हैं कि आईयूसीएन की रेड सूची है ना, आईयूसीएन वाला वो जो नौ कैटेगरी है आपको लिखना है, नौ कैटेगरी के साथ उसकी शर्तें भी लिखनी है, शर्तें लिखने के साथ उनके एग्जाम्पल भी लिखना है।
ठीक है, जिसमें कि आप देखते हैं क्रिटिकली इंडेंजर्ड, अति संकटग्रस्त, ग्रेट इंडियन जो है बस्टर्ड, सोन चिरैया। आपको उसमें लिखना है कि इनके 90% प्रोबेबिलिटी है एक्सटिंक्शन की, विलुप्त होने की। पास ईयर में इनके 70% पॉपुलेशन डिक्रीज हो गई। ऐसा बहुत सारी चीजें इसमें जो क्राइटेरिया, टर्म एंड कंडीशंस हैं उसको लिखना पड़ेगा, एग्जाम्पल भी लिखना पड़ेगा। और आईयूसीएन का एक जो फ्लो चार्ट बना हुआ है, जो मैंने पहले भी सिलेबस में करंट के दौरान भी कराया था और पहले के सेशन में कराया था, आने वाले समय में करंट की बातों सेशन में फिर से उसे भी देखेंगे तो उसमें फिर से ये बातें आपको बता भी दूंगा, ठीक है, या आपकी कोको को नोट्स में वो बहुत अच्छी तरीके से डिफाइन किया गया है। अब ये बात ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे फिर से इंटरेस्टिंग सा स्टोरी देखिए, ये भी एनवायरनमेंट, ये भी एनवायरनमेंट, बड़ा इंटरेस्टिंग सा पार्ट है। अभी अब तो एनवायरनमेंट को आप स्ट्रेस देंगे ना, अब तो एनवायरनमेंट की अहमियत आप समझेंगे ना कि ये सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट भी एनवायरनमेंट का 15 में पूछ दिया और आपके आईयूसीएन वाला पूछ दिया। मतलब क्या समझ रहे हैं, ये एक ऐसा पेपर था जिसमें टेक्नोलॉजी मिनिमम था, कितना क्वेश्चन किसमें पूछा गया था, तो इसे लिख लीजिए। एनवायरनमेंट के यहाँ पे 55 क्वेश्चन पूछे, आ, 50, देखो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टेक्नोलॉजी की केवल 20 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे थे वर्ष 2021 में, और एनवायरनमेंट के यहाँ पे 55 नंबर के क्वेश्चन पूछे थे, ये मिलके 75 हो गया। अब ये अहमियत समझ में आ गई आपको इस पेपर की, ठीक है, इस पेपर की अहमियत समझ आ गई, कितना इसमें मिसमैच है, कितना डिफरेंस है, 20 नंबर का केवल टेक्नोलॉजी का और 55 आपके एनवायरनमेंट का, और हमेशा एनवायरनमेंट हावी ही रहेगा, है ना, एक वर्ष जब आएगा तो उसे देखेंगे। चलो अब 2020 की ओर चलते हैं, थोड़ा स्पीड बढ़ाते हैं, बहुत हम हमारे पास कंटेंट है, है ना, अभी 18 तक करना है। तो देखिए यहाँ पे फिर से क्या है आपका, मैं थोड़ा फास्ट चलता हूँ, फास्ट चलता हूँ तो यहाँ पे देखिए कि ये देख रहे हैं, ये है आपका टेक्नोलॉजी, ये जो गैप दिया हूँ उसके ऊपर वाला पार्ट है टेक्नोलॉजी का। टेक्नोलॉजी का देखिए यहाँ पे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से फिर से है, ये आपकी एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी से है, ये एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी से, ये ऊर्जा प्रौद्योगिकी से है। मतलब यहाँ पे देख रहे हैं फोर टी, चार टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन आ गया। फिर देखते हैं इन्वायरमेंट के national park, alpha diversity, beta gamma, ये भी आपके लिए पूछा जाता है 4 मार्क्स के हिसाब से, 2 और 4 में रेडी करिएगा उसे। सबको पूछ दिया तो आपको 8 या 15 में भी, 15 में तो नहीं, 8 में पूछ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे अल्फा डाइवर्सिटी हो गया। फिर आप देखते हैं कि ओशन पोल्यूशन, तैलीय प्रदूषण को आपको पूछा है। फिर आपकी क्या है, इन्वायरमेंटल एथिक्स क्या होते हैं, ये आपके 2 मार्क्स में पूछा है। तो ये आप देख रहे हैं कि फोर ई, मतलब यहाँ पे इस आठ, दो नंबर के कितने प्रश्न पूछे जाने, आठ, आठ गुणित दो मतलब सोलह, तो 8 प्रश्न पूछे जाएंगे 2 नंबर के, जिसमें फोर प्लस फोर फॉलो किया गया है, जैसे 2021 में किया गया था, 2020 में भी किया गया। ये बात सभी को समझ में आ गई। अब बात करते हैं 4 नंबर। तो 4 नंबर की जब यहाँ पे बात कर रहे हैं तो 4 नंबर में एक बात ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, कितने अंक के, तो 20 अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो 20 अंक के लिए एक का 4 तो कितने का 20? तो पांच गुणित चार बराबर बीस, मतलब पांच प्रश्न पूछे जाएंगे। तो देखते हैं कहां कहां से पूछा गया है। ये टेक्नोलॉजी, ई गवर्नेंस टेक्नोलॉजी, उसके बाद देखिएगा जो कीटनाशक जैविक, आपको इन्वायरमेंट टाइप का लग रहा है लेकिन इन्वायरमेंट है नहीं, ये एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी का, तो इसे भी मैं टी कहूंगा। इसके बाद बायोस्फीयर रिजर्व देखिए, ये बचे हुए तीन जो हैं आपके तीन ई हो गए। आपके बायोस्फीयर रिजर्व के विभिन्न जो क्राइटेरिया है, है ना, उसके बाद जो है स्पीसीज बायोडाइवर्सिटी, है ना, आपके जो है टाइगर कंजर्वेशन का प्रोजेक्ट है ना, प्रोजेक्ट टाइगर को पूछ दिया। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि ये जो है तीन ई हो गया, तो तीन इन्वायरमेंट दो टेक्नोलॉजी, तो ऐसा करके बीस क्वेश्चन पूछ दिए, बीस नंबर के प्रश्न पूछ दिया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे आठ नंबर के क्वेश्चन पूछिए। अब याद आ रहा है दो हज़ार इक्कीस का, आठ नंबर के पूरे के पूरे इन्वायरमेंट से थे, थे कि नहीं? पंद्रह नंबर के पूरे के पूरे इन्वायरमेंट थे। यहाँ पे देखिए एक है आपका टेक्नोलॉजी, उसके बाद देख रहे हैं कि यहाँ पे नीचे दो है, क्या है, इन्वायरमेंट। तो दो इन्वायरमेंट है ना, आपके देख रहे हैं आईसीटी का जो है व्यापार नीति में क्या आपके उसके लाभ है, biodiversity hotspot, that is the most important question. Biodiversity hotspot दो चार या आठ में आपका आना ही आना है, मैं आज से कह दे रहा हूं आपको, आप रेडी करके रखिएगा उसे, ठीक है। उसी प्रकार बायोडाइवर्सिटी के जो टाइप्स होते हैं, genetic biodiversity, species biodiversity, ecological biodiversity, अभी से मैं कह सकता हूं वो आ गया, आएगा। उसी प्रकार अल्फा बीटा गामा भी उतना ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक। तो ये बात ध्यान रखिएगा कि ये जो पार्ट है आपका बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट को थोड़ा एंगल चेंज करके लिखा है। देखिए कि ईस्टर्न हिमालय में पाए जाने वाले एनिमल और प्लांट का वहां पे वर्णन करिए। ईस्टर्न हिमालय क्यों पूछा है उसका भी कारण है। पूर्वी हिमालय और पश्चिमी हिमालय में पूर्वी हिमालय ज्यादा डेवलप है, ज्यादा क्या है वहां पे विकसित है, इस कारण इसे आ, जो है आ, मतलब वहां पे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी है, इस कारण इसे पूछा है, ठीक है। पूर्वी हिमालय ज्यादा बायोडाइवर्सिटी डेंस जोन है, दैट्स वाई वहां पे एनिमल प्लांट यानी फ्लोरा फोना को पूछा है, ठीक। वैसे ही यहाँ पे नॉइस पोल्यूशन, नॉइस पोल्यूशन को यहाँ पे आठ नंबर के हिसाब से पूछ दिया है, थोड़ा एक्सेप्शनल था, एक्चुअल में दो चार के हिसाब से पूछा जाता है। आप कोई बात नहीं, आप एट के हिसाब से इसे रेडी करिए। थोड़ा कंटेंट इसमें आपको लिखने में दिक्कत हो सकती है क्योंकि आठ मार्क्स मतलब हंड्रेड वर्ड, हंड्रेड वर्ड में नॉइस पोल्यूशन को लेके कुछ कंटेंट आपको जो है कलेक्ट करने की जरूरत पड़ेगी और इसे रेडी कर लीजिएगा, ठीक है। इन जनरली ये दो चार के हिसाब से पूछा जाता था, ठीक है, लेकिन ये वर्ष था दो हज़ार बीस में पूरा पूछ दिया। अब वहां पे देख रहे हैं कि आठ था तो एक जो है टेक्नोलॉजी मिल दिया, दो आपका इन्वायरमेंट पूछ दिया। अब बात करते हैं पंद्रह नंबर का, तो पंद्रह नंबर में यहाँ पे बिल्कुल ट्रेंड फॉलो किया है, एक आपका इन्वायरमेंट है और एक आपका टेक्नोलॉजी है। तो पंद्रह नंबर में देखिए फिर से आईसीटी पंद्रह नंबर में आ गया।
पंद्रह नंबर का क्वेश्चन मैं स्टार्टिंग में बताया था ना कि आईसीटी के टॉपिक से ही पंद्रह नंबर के क्वेश्चन बनते हैं, तो रेडी करिएगा आप, ठीक है। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट भी पंद्रह का होता है, ठीक है। तो इस वर्ष कितने नंबर के प्रश्न पूछे गए थे, तो इसे मैं आपको बता देता हूं कि है ना, वर्ष 2020 में आप देखते हैं कि टेक, टेक्नोलॉजी और एनवायरनमेंट में कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे गए थे, तो यहाँ पे टेक्नोलॉजी और यहाँ पे एनवायरनमेंट। तो इस केस में देखिए अथवा दोनों में दिया हुआ है, तो अथवा को दोनों में जोड़ना पड़ेगा और को दोनों में जोड़ना पड़ेगा, तो उस हिसाब से 75 से ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन हमको तो सॉल्व एक ही को करना है। आप समझ में आ रहे हैं? मैंने कहा कि दो, चार और आठ के नंबर मैंने काउंट किया, वो कंपलसरी अनिवार्य है। आठ के बाद आप या तो इसको सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करेंगे, तो इसमें भी मैं नंबर जोड़ दूंगा, इसमें भी नंबर जोड़ दूंगा, तो पंद्रह पचहत्तर से ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन मैं टेक्नोलॉजी का कितना प्रश्न अंक और एनवायरनमेंट का कितना अंक ओवरऑल अथवा को जोड़ के बता रहा हूं, तो उसे आप लिखिए। तो इस प्रकार देखते हैं कि वर्ष 2020 में, वर्ष 2020 में अगर अथवा मिला के देखें तो यहाँ पे भी देख रहे हैं एनवायरनमेंट हावी है और टेक्नोलॉजी कम है, ठीक। तो ये आपका 2020 का क्या है, आपका एनालिसिस हो गया। तो आपको स्ट्रेस इस अकॉर्डिंगली देना है सब्जेक्ट पर। अब बात करते हैं वर्ष 2019 के एनालिसिस पर। 2019 का एनालिसिस अगर आप देखें तो यहाँ पे फिर से वही बात आपको समझना होगा। क्या समझना होगा, तो देखते हैं कि वर्ष 2019 में दो नंबर के कितने प्रश्न पूछे गए हैं। तो दो नंबर देखिए, ये भी टेक्नोलॉजी, ये भी टेक्नोलॉजी, ये भी टेक्नोलॉजी, ये भी टेक्नोलॉजी, मतलब फोर टी वाला कंसेप्ट यहाँ पे अप्लाई हुआ है, फोर टी। और यहाँ पे स्थानिक प्रजाति में देखते हैं, स्थानिक प्रजाति इन्वायरमेंट है, एसिड रेन आपके पॉल्यूशन का पार्ट है, एसिड रेन आपका टॉपिक नहीं है लेकिन एयर पॉल्यूशन का रिजल्ट है। और उसके बाद देखते हैं बायो रेमेडिएशन या वायु उपचार और जो है आपके पॉल्यूशन का पार्ट है, आपके प्रदूषण वाला पार्ट है, तो यहाँ पे फोर ई वाला। तो इस प्रकार क्या देखते हैं कि 2019 में चार मतलब टू मार्क्स वाले जो आपके आठ क्वेश्चन आने वाले हैं, तो आठ क्वेश्चन जो आने वाले हैं उसमें फॉलो किया गया है फोर प्लस फोर, ठीक है। तो यहाँ पे आठ मार्क्स, दो मार्क्स वाले के हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है, हमेशा फॉलो किया जा रहा है। जिस वर्ष फॉलो नहीं किया जाएगा मैं आपको बताऊंगा, है ना। अब यहाँ पे बात आती है चार नंबर में, तो चार नंबर को देखिए, चार नंबर में क्या देखते हैं कि यहाँ पे चार नंबर के कितने प्रश्न आएंगे, तो चार नंबर के प्रश्न कितने आएंगे, टोटल बीस अंक के आएंगे। अगर बीस अंक का आएंगे, एक का चार, एक का चार तो कितने का बीस, तो पाँच का बीस, तो पाँच चौबीस, पाँच प्रश्न आने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे नीचे के तीन क्या हैं, इन्वायरमेंट के हैं, दो क्या हैं यहाँ पे टेक्नोलॉजी के हैं।
आपके जैव कीटनाशक है ना, बायो इंसेक्टिसाइड और यहाँ पे नीम से कीटनाशक बनाने की विधि। उसके बाद देख रहे हैं कि मेन पॉल्यूटेंट जो सॉइल पोल्यूशन जो करते हैं। उसके बाद देखते हैं पादप जो है भारत की पादप जैव विविधता के बारे में लिखिए। बायोडाइवर्सिटी पूछा है, उसमें प्लांट के बारे में केवल पूछ दिया है। उसके बाद आप क्या देखते हैं, आपके थर्मल पोल्यूशन को लेकर पूछा है। थर्मल पोल्यूशन मैंने कहा था चार नंबर के हिसाब से एग्जाम में पूछा है। तो ये आप देख रहे हैं कि तो, जो है टू प्लस थ्री, तो ये ट्रेंड आपको फॉलो किया गया है। अब आठ के हिसाब से चलिएगा तो आठ के हिसाब से फिर वो दिमाग में बैठाने का प्रयास करिए जो पहले हम पढ़ते थे। पहले क्या पढ़ते थे, पहले हमने एक साल ऐसा देखा था जिसमें कि पूरे के पूरे इन्वायरमेंट थे, उसके बाद मिक्स करके दिया। तो इस वर्ष देखते हैं, इस वर्ष में भी देखते हैं एक टेक्नोलॉजी और दो इन्वायरमेंट का इसमें पूछ दिया है। मतलब ये आठ नंबर का मतलब चौबीस नंबर का प्रश्न आपको पूछा है, दो इन्वायरमेंट का एक टेक्नोलॉजी का। क्लियर हो गया आप सभी को। इसके बाद देखते हैं आपके 2000, अ, जो है 19 के 15 नंबर के क्वेश्चन को। तो 15 नंबर के क्वेश्चन को आप यहाँ पे देखेंगे तो आप एक साल ऐसा देखे थे कि दोनों के दोनों इन्वायरमेंट था, एक साल टेक्नोलॉजी एक साल इन्वायर टेक्नोलॉजी और इन्वायरमेंट का बराबर बराबर हिस्सा था। ये वर्ष फिर से वैसा है 2019, जहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये टेक्नोलॉजी का है, इसमें देख रहे हैं कि न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी आपको दिया हुआ है, है ना। ये 15 नंबर के क्वेश्चन पूछा है, मैंने आपको लिखा है ऑल टाइप ऑफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके टेक्नोलॉजी से, कौन से न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी से। और यहाँ पे जल प्रदूषण, एयर पोल्यूशन और वाटर पोल्यूशन बताया था, 15 के हिसाब से रेडी करना है, ये 15 के क्वेश्चन के इस नंबर के में आए हुए हैं। क्लियर हो गया आप सभी को, ये बात है 2019 का। अब हम देखते हैं कि 2018 के एनालिसिस को, तो 2018 के एनालिसिस देखिए, CGPSC में यहाँ पे दिया हुआ है कि आपके 2 मार्क्स के क्वेश्चन, तो 2 मार्क्स के क्वेश्चन कितने आने वाले हैं, 2 मार्क्स में आने तो अट्ठारह, अ, आठ आने वाले हैं, आठ दूनी सोलह, मतलब 16 अंक के आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। तो लेकिन यहाँ पे देखिए कंप्यूटर की विशेषताएं, technology, software technology, solar energy technology, photovoltaic technology, मतलब 4 टी अभी तक हो चुके हैं। इसके बाद देखते हैं आपके ये बायोडाइवर्सिटी के खतरे, इन्वायरमेंट, रिन्यूएबल एनर्जी टेक्नोलॉजी, मतलब प्लस वन यहाँ पे कर दो। उसके बाद देखते हैं विषैले पदार्थ वाले ये आपके इन्वायरमेंट, उसके बाद ई टेक्नोलॉजी फिर से तो प्लस वन। इस प्रकार आप देख रहे हैं ये वो वर्ष है जब यहाँ पे टेक्नोलॉजी थोड़ा हावी होता जा रहा है, जिसमें 6 टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन पूछे हैं, तो बचे हुए 2 ही आपके क्या है इन्वायरमेंट से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये वो ईयर है जहां फोर टी और फोर ई अप्लाई नहीं हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा। तो आपको बिल्कुल ये गांठ बांध के रखनी है कि प्रिपरेशन करना है 75 मार्क्स का क्वेश्चन, कोई भी आप आए आप रेडी रहिए, तभी आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे। चलिए अब 4 मार्क्स के हिसाब से देखते हैं। 4 मार्क्स के हिसाब से यदि आप देखें तो इसमें देखिए क्या है आपका यहाँ पे दिया हुआ है, that is again a very important part कि आपका ई चौपाल क्या है, आपके टेक्नोलॉजी का पार्ट है, कंप्यूटर के इनपुट आउटपुट डिवाइस क्या है, टेक्नोलॉजी का पार्ट है, जीवाश्म ईंधन ऊर्जा प्रौद्योगिकी का पार्ट है, एलपीजी क्या है, टेक्नोलॉजी का पार्ट है। और इस प्रकार यहाँ पे देख रहे हैं 4 अंक वाले हम देख रहे हैं टोटल 5 प्रश्न पूछे जाते हैं, उसमें हैरान रह जाएंगे कि 4 के 4 टेक्नोलॉजी हावी है और एक एनवायरनमेंट है, जबकि इसके प्रीवियस ईयर्स में इसका ट्रेंड अलग था, आने, मतलब आने वाले ईयर में, क्योंकि 18 है तो 19 और 20 तो आने वाला होगा ना, तो यहाँ पे इसमें अलग ट्रेंड फॉलो किया गया है, ठीक। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, पूरे के पूरे पेपर रेडी करना है। अच्छा, 8 वाले देखिए कैसे 8 वाले में घुमाया है आपको, 8 वाले में देखिए यहाँ पे एक एनवायरनमेंट डाल दिया, एक एनवायरनमेंट डाल दिया, फिर से एक एनवायरनमेंट डाल दिया। तो ये लगातार 2021 में भी ऐसा हुआ था, 2018 में भी ऐसा हुआ था, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, जिसमें कि आप क्या देखते हैं, आप देखते हैं कि 2018 में 8 नंबर के क्वेश्चंस एक भी टेक्नोलॉजी से नहीं थे, सब के सब एनवायरनमेंट के थे। और एनवायरनमेंट में देखते हैं तो इसलिए हमें एनवायरनमेंट को ज़्यादा स्ट्रेस देने के लिए आपको फोकस कर रहा हूँ। मानव और वन्य जीव में प्रतिस्पर्धा, क्या इसमें कन्फ्लिक्ट हो रहा है, ये भी आपको एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, last question of today's session और लास्ट ये आपका अंतिम स्लाइड है जिसमें आपको क्या समझ आ रही है, और वाला है, इसमें आपको 15 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आपकी टेक्नोलॉजी से पूछा है, आपके क्या है यहाँ बायोडाइवर्सिटी से भी पूछा है, भारत क्यों मेगा बायोडाइवर्सिटी नेशन है पूछा है। अब आपको मैं अंतिम निष्कर्ष यही कहूँगा, 75 मार्क्स का आप रेडी करिए, एनवायरनमेंट को ज़्यादा स्ट्रेस दीजिए, टेक्नोलॉजी को भी हल्के में नहीं लेना है, क्योंकि एनवायर टेक्नोलॉजी के भी कुछ जोन होते हैं जहाँ पे स्कोरिंग एरिया है। बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने बता दिया, आईसीटी और आपका न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है ना, और यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। तो अल्टीमेटली इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आप एक अच्छी आंसर राइटिंग करिए। मैं आप सभी को इन्वाइट करूंगा कि हमारे ये free mains mega test series जो आपके लिए आ रही है उसमें पार्टिसिपेट करिए, लिखिए, आपके उत्तर का आपको फीडबैक मिलेगा, आप कितना पानी में हैं, और अकॉर्डिंगली आप फिर से आप अपने वीकनेस पर काम कर पाएंगे। आप रियल मेंस जब देने जाएंगे तो आप ये मान के चलिएगा कि इन ये गलतियां जो यहाँ पे किए होंगे इसका फीडबैक प्राप्त करने के बाद वहाँ रियल मेंस में वो मिस्टेक नहीं होगी, ठीक है। किसी प्रकार का कोई भी डाउट है तो आप भेजिए।
We are here to help to all of you. और किसी प्रकार की कोई भी और भी समस्या आती है किसी दूसरे सब्जेक्ट से रिलेटेड भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, कनेक्ट टू टीचर की मदद लीजिए। ये आप ही सभी के लिए है फ्रेंड्स कि आप अपने समस्याएं, अपने डाउट्स पूछेंगे तो हम आपकी हेल्प के लिए यहाँ पे मौजूद हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ नए सब्जेक्ट के साथ, कुछ नए वीडियो सेशन के साथ। Thank you so much, have a nice day and best of luck for the test series. Thank you so much.